Hello and a very very warm welcome back. आप सभी का फिर से स्वागत है पीएससी वाला चैनल के ऊपर और एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर के मैं आपके सामने आया हूं दोस्तों। मैं जगदीश चंद्र जांगिड़ आपके सामने बीपीएससी सिक्सटी नाइन्थ की बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों। इसके ऊपर क्या आपका पैटर्न रहेगा, क्या सिलेबस है, क्या रणनीति होगी, क्या बुक लिस्ट फॉलो कर सकते हैं और रिसेंट अपडेट्स क्या आए हैं एग्जाम से रिलेटेड, उसको भी जानने की कोशिश करेंगे। टाइम मैनेजमेंट, समय प्रबंधन बेहद ही महत्वपूर्ण चीज़ होती है। हम सभी जो हैं काम की अधिकता से नहीं, काम की अस्त व्यस्तता से जरूर परेशान होते हैं और विशेषकर विद्यार्थी जीवन, और वह विद्यार्थी जो कहीं न कहीं आपके पास में उनके दिनचर्या का एक महत्वपूर्ण अंश जो है या तो गृहिणी के रूप में या विद्यार्थी के रूप में जो कि स्नातक अथवा आपके पास में ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं या कहीं न कहीं वर्किंग पोजीशन के ऊपर है, तो वह किस तरीके से अपना समय प्रबंधन कर सकते हैं और अपने आगामी लक्ष्य को, बीपीएससी के लक्ष्य को साध सकते हैं। इन तमाम प्रश्नों के सारगर्भित उत्तर को देने की कोशिश करेंगे इस सेशन के थ्रू। आइए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। You can always reach out to me in the comment section और कोई भी तरह का डाउट रहने वाला है आप बिल्कुल पूछ सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश माध्यम के दोनों स्टूडेंट। सबसे पहले किसी भी परीक्षा के बारे में अगर मैं कहूँ, कहते हैं कि नो दाई एनिमी फर्स्ट। सबसे पहली चीज होती है जब भी हम कोई भी एग्जाम को टारगेट करते हैं तो उस एग्जाम के बारे में आपको एग्जैक्ट पता होना चाहिए, सर मेरा लक्ष्य क्या है। अगर मैं मेरे लक्ष्य के बारे में कहीं भी ओपैक हूँ, उसके बारे में कहीं न कहीं मेरी जो है क्लैरिटी नहीं है, है ना, मैं उसके अंदर स्पष्ट नहीं हूँ अपने गोल को, अपने गंतव्य को जांचने में, भांपने में और परख पाने में, तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंश जो है आपकी प्रिपरेशन का, आपकी ऊर्जा का, आपके समय का, वो सिर्फ इस चीज़ में चला जाएगा कि क्या आप वाकई सीरियस हैं या नॉन सीरियस हैं अपने बीपीएससी ड्रीम को लेकर के या स्टेट पीसीएस के ड्रीम्स को लेकर के। तो आप सभी स्टूडेंट्स को कहना चाहूँगा, आप सभी को पता होना चाहिए कि ये एक ऐसे परीक्षा का विषय है जहाँ पे हम लोग डिप्टी कलेक्टर, डिप्टी एसपी और तमाम ऐसी पोजीशंस के ऊपर जो एस्पिरेशंस रख रहे होते हैं, तो इन महत्वाकांक्षाओं के साथ में आपको पता होना चाहिए कि जब महत्वाकांक्षा उस लेवल की है तो त्याग भी कहीं ना कहीं जो एफर्ट्स भी हैं वह भी उस लेवल का होना चाहिए दोस्तों। तो आप सभी स्टूडेंट्स को इसके लिए भी प्रिपेयर होना चाहिए। सबसे पहले भांप लीजिए कि सर यहाँ पे क्या मेरी स्नातक हो चुकी है, क्या मेरा आयु कंप्लीट हो चुका है, या फिर आपके पास में अब मैं एलिजिबल हूँ या नहीं हूँ, ठीक है ना। अब जब आप एलिजिबिलिटी की बात कंप्लीट कर दें और ग्रेजुएशन की बात कंप्लीट कर दें, फिर आप आ सकते हैं बेसिक फंडामेंटल्स के ऊपर। सिलेबस से जंप करने से पहले, सिलेबस पे जंप करने से पहले मैं आप सभी को यह जरूर एडवाइस दूंगा, कम से कम दो महीने का बेसिक समय दें दो महत्वपूर्ण काम को पूरा करने में। पहला कार्य होना चाहिए आपका पास्ट ईयर पेपर एनालिसिस। कम से कम तीन से पांच वर्षों के पेपर्स को, प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के पेपर को पूर्णतः मैं जब कह रहा हूं पूर्णतः तो उसका मतलब ये है कि खाली उसको सरसरी नज़र से देखना ही नहीं है, उसके अंदर आपको आ, उसके रीज़न देते रहे या फिर रीज़न ऑफ एग्जिस्टेंस को भी समझने की कोशिश करनी है कि अध्ययन व अध्यापन के दौरान कौन कौन से विषयों के ऊपर जो है आपको ध्यान रखना होगा। और आपके पास में खाली कोचिंग ले लेने से सिलेक्शन हो जाए ये एंश्योरिटी श्योरिटी कहीं नहीं मिलती है जब तक कि आप क्लियर नहीं हो कि ज्योग्राफी में क्या पढ़ना है, पॉलिटी में क्या पढ़ना है, इकोनॉमी में क्या है, हिस्ट्री में क्या है, साइंस में क्या है, करंट में क्या है, एनवायरनमेंट में क्या है, राइट। तो उसके लिए सबसे पहली चीज होती है आपके पास में सिलेबस, और सिलेबस की भी पूर्ण व्याख्या करने के लिए आपके पास में होता है पास्ट ईयर पेपर, जो एग्जैक्टली बताता है कि भैया जब वहां पे हमने एंशिएंट हिस्ट्री लिख दिया या फिर हिस्ट्री ऑफ बिहार लिख दिया तो हिस्ट्री ऑफ बिहार के अंदर हम कितनी परतों के अंदर उन प्रश्नों को पूछ सकते हैं। तो I hope आप इन दो लक्ष्यों को पहले साधेंगे। देखिए बहुत ही पेशेंस का काम है, बहुत ही धीरज का काम है, क्योंकि आप जैसे ही लोगों को, स्टूडेंट्स को ग्रेजुएशन होती है या फिर वो किसी एक पी सी एस अधिकारी से या फिर एक सिविल सर्वेंट से मिलते हैं, ब्यूरोक्रेट से मिलते हैं, उनके अंदर एक नया जज्बा जग जाता है कि सर अब मैं भी करना चाह रहा हूँ। जो बीस से तीस वर्ष के आयु वर्ग के बीच के जो स्टूडेंट्स हैं उनके अंदर खासकर यह चीज़ देखने को मिलती है। सीधे जंप करते हैं वह प्रिपरेशन के ऊपर, कोचिंग के ऊपर, एटसेट्रा एटसेट्रा के ऊपर। परंतु मैं आपको कहना चाहूँगा, होल्ड your horses. अपने आप को कहीं न कहीं अभिमन्यु नहीं बनाना है, ऐसा चक्रव्यूह में कूद गए, बाहर निकलना नहीं आता, विजेता बनना नहीं आता, कूद गए। आपको अर्जुन बनना है, और अर्जुन वही है जो अपनी कमियों को और अपनी ताकतों को पूर्ण तरीके से भांपता है, अपनी कमियों को, अपनी निगेटिविटी को लगातार कम करने पे लगा हुआ है और अपनी सकारात्मकता को, अपनी ताकत को लगातार पॉलिश करने में लगा हुआ है। तो आप स्टूडेंट्स को भी बेसिकली कहीं न कहीं इसी काम को सफल कर दिखाना है। तो syllabus is not a big thing. Syllabus से पहले दो और टास्क आते हैं और इन दो टास्क को आपको सिलेबस को उठाने से पहले कर लेना चाहिए, वो है एन सी ई आर टी। क्योंकि कई स्टूडेंट्स को लगता है कि सर एन सी ई आर टी क्या पढ़े, क्योंकि फ्लो चल रहा है, यूनिवर्स पढ़ रहे हैं, यूनिवर्स पढ़ते पढ़ते वो रॉक सिस्टम पे आ जाता है, यूनिवर्स पढ़ते पढ़ते वो सॉइल सिस्टम पे आ जाता है, यूनिवर्स पढ़ते पढ़ते वो कहीं ना कहीं एरोजन की बात करने लग जाता है। तो सर ये कहीं ना कहीं आपके पास में जो ब्रेक्स है, वह ब्रेक्स जो है आपके पास में स्टूडेंट्स को परेशान करते हैं। आपको परेशानी की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इसी पीएससी वाला चैनल के ऊपर बाइलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम के अंदर आपके समक्ष हम एन सी ई आर टी का भी बेसिकली बहुत ही अच्छा कॉम्प्रिहेंशन लाएंगे। बोथ ओल्ड और न्यू एन सी ई आर टी का एक सार गर्भित जो कंटेंट आपके सामने लाया जाएगा, जो कि पीसीएस के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण और उपयोग सिद्ध होने वाला है दोस्तों। तो सीधा सिलेबस पे जंप नहीं करना है, सीधा बरसाती मेंढक नहीं बनना है कि सर वैकेंसी आई और कूद गए। इससे पहले जानो कि सिलेबस में जो कीवर्ड लिखा है उस कीवर्ड के ऊपर कितने वैरायटी ऑफ the questions आ रहे हैं, वो कहां से पता चलेगा, प्री और मेंस के पास्ट ईयर पेपर से, जो आधिकारिक वेबसाइट से आपको मिलने वाले हैं। इसके अलावा जो चीज को आप फॉलो कर सकते हैं वो है आपके फंडामेंटल बेडरॉक्स। अब स्टूडेंट्स कहेंगे सर एन सी ई आर टी से तो डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं आ रहे, बिल्कुल आ रहे हैं।
पर सारे तो नहीं आ रहे। बिल्कुल आप बिल्कुल सही हैं, परंतु एनसीईआरटीज आपके पास में अल्फ़ाबेट्स है, एनसीईआरटी गीता है, बाइबल है, कुरान है अपने आप में। जब मैं सिविल सर्विस की बात कर रहा हूँ, जब मैं कहीं के पीसीएस या यूपीएससी की बात कर रहा हूँ, क्योंकि हर सब्जेक्ट की अंडरस्टैंडिंग को बहुत ही बेहतरीन करने के लिए, आपके कंसेप्ट्स को क्लियर करने के लिए, आपके सब्सटेंशिएशन को, आपके एग्जाम्पल को, आपकी अंडरस्टैंडिंग को बेहतरीन करने के लिए एनसीईआरटी का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है। वह स्टूडेंट जो सीधा रेफरेंस बुक पे कूद जाएंगे विदाउट एनसीईआरटी, उनकी अंडरस्टैंडिंग में एक मूलभूत जो डिफरेंस है, एक गैप है, वो हमेशा देखने को मिलेगा, चाहे वो प्रारंभिक परीक्षा के अंदर मॉक अटेम्प्ट कर रहे हो, चाहे वो मुख्य परीक्षा के मॉक आंसर राइटिंग कर रहे हो, ठीक है ना, दोनों के अंदर वो जो है मूलभूत अंडरस्टैंडिंग का डिफरेंस देखने को मिलेगा। आपको वो डिफरेंस नहीं पैदा करना है, तो इसीलिए मैं कह रहा हूं बूंद बूंद से घड़ा भरता है, लेयर बाय लेयर ही जो है आपके पास में आपको भी आगे बढ़ते चलना, one mountain at a time. एक सब्जेक्ट लीजिए, लगभग दस पंद्रह दिन में उसकी एनसीईआरटीज कंप्लीट कीजिए, ठीक है। तो जल्दी ही हम एनसीईआरटीज का सेशन भी लेके आएंगे आपके सामने। पीवाईक्यूज भी आप लोग जो है अटेम्प्ट कर सकते हैं। जो भी एग्जाम आप प्रिपेयर कर रहे हो उसके पाँच साल के प्रीवियस प्री और मेंस के पेपर्स को अच्छे से अंडरस्टैंड करें, कॉम्प्रीहेंड करें और समझे कि एग्जामिनर का माइंडसेट क्या रहा था इस तरह का प्रश्न पत्र सेट करते वक्त, है ना, क्यों इस तरह के से प्रश्न दिया गया है, इस तरह के पहले कौन से प्रश्न पूछे जा चुके हैं, इसके पैरेलल सिस्टर कंसेप्ट्स और कौन कौन सी अवधारणाएं हो सकती हैं, इन तमाम विषयों के बारे में एक मोटी मोटी जानकारी लेने के पश्चात आप जरूर रेफरेंस बुक्स या फिर कोई कोर्स की तरफ मूव कर सकते हैं दोस्तों। तो सिलेबस के बारे में दो महत्वपूर्ण पॉइंट्स हम जान चुके हैं। अब सिलेबस हम सबको पता है, हमारी जिज्ञासाएं भी हैं, हमारे मन की कई जो है बेसिकली आकांक्षाएं भी हैं कि सर हम ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, ये लक्ष्य प्राप्त कर लेंगे। वेरी गुड, होना भी चाहिए। हम सभी को यह जीवन समाज को और देश को आ, आ, जो है न्यौछावर करना है, समर्पित करना है। परंतु याद रखना, जब भी आप जज्बातों से भरते हैं, जुनून से भरते हैं खुद को, उसके साथ साथ में कहीं ना कहीं आपकी तार्किक बुद्धि भी जो है काम करनी चाहिए, आपका माइंड रैशनल भी होना चाहिए, है ना। खाली आप दिन सुबह से लेकर के शाम तक वो लक्ष्य मूवी के गाने सुन के चल रहे हो या फिर जो है गुलाल मूवी के जो है गाने सुन करके चल रहे हो, तो भैया उससे कहीं ना कहीं आपका एड्रेनल पंप जरूर हो जाएगा। पर आपको मैं बता दे रहा हूं कि जब तक आप ठंडे दिमाग से बैठ करके अपने आज्ञा चक्र पे फोकस करके अपने टाइम मैनेजमेंट पे ध्यान नहीं देंगे, समय प्रबंधन पे ध्यान नहीं देंगे, तो कुछ नहीं होगा। जीवन का वास्तविक प्रबंधन समय प्रबंधन ही है, क्योंकि स्टूडेंट के लिए टाइम is currency. रुपया जो है आज की तारीख में स्टूडेंट्स के हाथ में नहीं होता, पर स्टूडेंट्स के हाथ में वह सबसे बड़ी अमूल्य चीज़ होती है जो कई लोग तीस, पैंतीस और चालीस की अवस्था में आने के बाद में कहते हैं कि सर समय की किल्लत थी, परिवार को संभालना था, धंधे को संभालना था, जिम्मेदारियों का निर्वहन करना था, अतः मैं पीसीएस या अतः मैं अपनी प्रतियोगी परीक्षा में पूर्ण हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाया। तो स्टूडेंट्स वही चीज़ मैं आपको कहना चाह रहा हूँ, आज जब आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं या आज आपके पास में वह ऊर्जा है, वह संसाधन है, वह समय है, तो इनका आप किस तरीके से प्रबंधन करते हैं, इस एनर्जी को किस डायरेक्शन में आप चैनलाइज करते हैं, यह तय करने वाला है आपका ट्रेजेक्ट्री ऑफ ग्रोथ, है ना, कि वाकई आपके जीवन के अंदर जो संसाधन हैं उन संसाधनों से आपको कुछ मिलने वाला है अथवा नहीं। क्योंकि जो इस साल टॉप करने वाला उसके पास में भी चौबीस आवर है, और जो इस साल जो बेसिकली prelims के अंदर भी बेसिकली जो डिस्क्वालीफाई होने वाला उसके पास भी चौबीस आवर ही है। बट एक व्यक्ति अपने समय को जो है अच्छे तरीके से मैनेज करता है, प्लान करता है, और कहता है कि प्लानिंग कोई बड़ी बात नहीं है। प्लानिंग को तो टाइम मैनेजमेंट और प्लानिंग के तो अगर आप यूट्यूब पे वीडियो ढूंढने बैठेंगे बच्चों तो दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, पचास वीडियोज आपको दिख जाएंगे, भले पूरा आप दिन नहीं हफ्ता उसके ऊपर खर्च कर लीजिए। पर दो तरह के लोग होते हैं जो खाली प्लान करते रह जाते हैं, और दूसरा तरह के लोग होते हैं जो संकल्प के साथ में प्लान करते हैं, they plan with the resolve, है ना। और एक तरीके से आपके पास जिसको कहते हैं अदम्य, है ना, कि जिसका कोई दमन ना कर सके, जिसको कोई रिप्लेस ना कर सके, इस तरीके का उनका जो संकल्प होता है, और वह उसी संकल्प शक्ति के साथ में जो है सतत अपने आप को बेहतर करते चलते हैं, एक प्रॉपर मेंटोरशिप में, एक प्रॉपर गाइडेंस के अंदर सही दिशा को चुनते हैं और अपने गंतव्य की तरफ, कहते हैं ना कि खरगोश की चाल ना सही, कछुए की चाल ही सही, पर निरंतर अपने गंतव्य की तरफ, अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते चलते हैं। आज नहीं तो कल वह उस खरगोश से सौ मील की या सौ कदम की दूरी पे आगे ही देखने को मिलेंगे। तो definitely time management plays a very crucial role. तो आप सभी को स्टूडेंट्स को बेसिकली क्या करना चाहिए, अगर आप कॉलेज में हो या आप आ, आ, काम कर रहे हो या आप गृहिणी हो या और कोई और जिम्मेदारी है जिनका आप निर्वहन कर रहे हो, उसके बीच में और आप अपने जो है जीवन के अंदर जो सार्वभौमिक जो चीज़ कहीं ना कहीं जो आपको महत्वपूर्ण लगती है कि सर मेरे लिए पी सी एस है, यू पी एस सी है, बी पी एस सी है या कोई और गंतव्य, कोई और लक्ष्य लेके चल रहे हैं, इसके बीच में बैलेंस करना होगा। समाज को, परिवार को, है ना, हमें बेसिकली सांसारिक जिम्मेदारियों का निर्वहन भी जरूरी है, परंतु जीवन के अंतर्गत जो सबसे बड़ी चीज़ मैं मानता हूँ वह है पहचान। इस समय के साथ आप क्या पहचान कमाएंगे, इसी समय को बर्बाद करके आप अपनी पहचान शून्य कर सकते हैं और इसी समय का सदुपयोग करके आप अपनी पहचान को उस पायदान पे ले जा सकते हैं जहां पे लोग आपको, आपके व्यक्तित्व को, दोनों को सलाम करने वाले हैं दोस्तों। तो अपने दिन के अंदर जो चौबीस घंटे हैं, चौबीस आवर्स है, इसको बहुत अच्छे से मैनेज करना है, क्योंकि ये चौबीस आवर्स नहीं है, इसको ये मान के चलिए कि यह आपके सामने हीरे हैं। They are the twenty four diamonds and how you are investing, how you are using those diamonds, those sterling, those coins, it's very important, है ना। तो अपने दिन को आप तीन अलग अलग चरणों में तोड़ सकते हैं, मोटा मोटा अगर मैं कहूं तो। तो आप सबसे पहले जो है आठ घंटे अपने शरीर पे दीजिए। देखिए कई स्टूडेंट्स देखने को मिलेंगे आपके पास में जिनका बेसिकली बायो क्लॉक हिला हुआ है, रात को लेट सो रहे हैं, दिन को लेट में जग रहे हैं, है ना, आपके पास में आ, आ, दस बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे उठ रहे हैं वो, उनके खाने का कोई अता पता नहीं है ना, कई व्यसनों में ग्रसित है, उनकी बॉडी क्लॉक जो है, उनकी कई बॉडी के अंदर ओबेसिटी हो चुकी है, कई ज़रूरत से ज़्यादा पतले हो चुके हैं, कईयों को बेसिकली कई डिजीजेस हो चुकी है, कईयों का शरीर जो है वो बहुत ही परेशानियों से ग्रसित है। यह क्यों होता है? क्योंकि आप अपने जीवन के सबसे समृद्ध और सबसे इजीली मिली हुई ब्लेसिंग्स को ही अब्यूज कर रहे हैं, वह है आपका शरीर, वह है आपकी बॉडी। तो आपकी हेल्थ जो है, physical health, mental health, spiritual health, यह बहुत ही परफेक्ट होनी चाहिए, तभी कहीं न कहीं आपके पास में यह लॉन्ग ड्यूरेशन के जो आपके पास में गोल्स होते हैं, जैसे B P S C, U P S C, U P P S C, ऐसे गोल्स जो है आप साध पाओगे। क्योंकि ये गोल को साधना कोई रात का, कोई एक हफ्ते का, एक महीने का काम नहीं है मेरे भाई। इसको साधने के लिए आपको जो है लगातार फिट होना होगा, फिजिकली ही नहीं मेंटली भी फिट होना होगा, इमोशनली भी फिट और हिट होना होगा, तभी कहीं न कहीं जो है आप एक राइट ट्रैक पे लगातार बहुत लंबी दूरी तक चल पाएंगे। नहीं तो चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, है ना। चार दिन मोटिवेटेड हो, टीचर सर पे खड़ा है, कंधे पे खड़ा है, तो तब तक आप मेहनत कर ले रहे हो, पेरेंट्स देख रहे हैं तब तक मेहनत कर रहे हो, और जैसे ही पेरेंट्स, जैसे ही टीचर्स और जैसे ही वो भय या जैसे ही वो मोटिवेशन गायब हुआ, तो बेसिकली क्या हो जाएगा आपके पास में, भय भी ना हो रे प्रीत रे बंधु, है ना। तो वही चीज है, आप बेसिकली उस गोल से डिविएट हो जाते हैं। उस डिविएशन में ना हो, इसके लिए आपका मेंटल फ्रेमवर्क, आपकी मानसिक स्थिति, मनस्थिति जो है वो बहुत ही प्रबल, बहुत ही सकल तरीके से जो है आपका संकल्प जो है वह अदम्य होना चाहिए, उसको कोई हिला ना पाए, है ना। कोई नॉर्मल इमोशनल सी चीज या फिर इस एज में आने वाले डिस्ट्रैक्शन, फाइनेंशियल हो, इमोशनल हो, है ना, रिलेशनशिप वाले हो, या फिर family situation, social situation, job situation, कैसे भी सिचुएशन हो, आपको अपने शरीर को तो स्वस्थ रखना है। अगर शरीर को स्वस्थ रखेंगे तो ऐसी एक नहीं दसों परेशानियां आएगी, उन दसों को हम सॉल्व कर पाएंगे। I hope you are able to understand that, है ना। तो सबसे कहा जाता है ना आपके पास में, पहला पहला धन जो कहा जाता है वो स्वस्थ काया को कहा जाता है ना। पहला सुख निरोगी काया, फिर दूसरा सुख घर में माया कहा जाता है। घर में माया मतलब जो आपकी प्रॉस्पेरिटी होती है, ग्रोथ होती है, एटसेट्रा एटसेट्रा, वो सारी चीजें सेकेंडरी है कि बीपी पीसीएस बन जाओगे, है ना, रुतबा होगा, भोकाल होगा तुम्हारा अपने शहर में, वो एक अलग चीज है। पर पहले भैया एक अच्छे इंसान बनो, एक बेहतर इंसान बनो, एक फिट और एक हिट इंसान बनो, इमोशनली, फिजिकली, ठीक है। चलो, तो अपने आप को आठ घंटे जो है अपने शरीर को जरूर देना है, प्रॉपर नींद लेनी जरूरी है, बायोक्लॉक सेट करना जरूरी है। अब एग्जाम हुए चला है आपके पास में सुबह दस बजे, ग्यारह बजे के करीब, बारह बजे के करीब, और आप बारह बजे के टाइम तो बेसिकली उठ रहे हो, तो आपकी बायोक्लॉक कहाँ सेट है? अब आप बारह बजे जब दूसरे दिन एग्जाम हॉल में चले जाओगे, सपोज रियल टाइम जब आपका प्रीलिम्स और मेन्स का एग्जाम हो रहा है, तब तो आप झपके मार रहे हो। क्यों? क्योंकि आपका शरीर सोने का आदी है उस वक्त, आपकी बॉडी क्लॉक अभी भी लेजी चल रही है, वो नहीं होना चाहिए। तो eight plus eight plus eight का रूल क्या कहता है आपके पास में दोस्तों, कि आठ घंटे का समय तो आपको मिनिमम देना ही चाहिए। किस चीज़ पे देना चाहिए भैया? कि आठ घंटे तो आपको अपने शरीर पे देना है ताकि आप स्वस्थ रहो। बाकी के आठ घंटे जो हैं, अगर आप अपने स्कूल, अपने कॉलेज, अपने गृहस्थी को दे रहे हैं, अपने समाज को दे रहे हैं, अपनी नौकरी को दे रहे हैं, स्टिल आपके पास में एक और आठ घंटे बचते हैं। इन आठ घंटों में अगर आप एफिशिएंट, बहुत ही अपनी दक्षता के साथ में काम कर लेते हैं, and then that's it, you are hitting the bull's eye. आप अपने जीवन के अंदर अच्छे बेटे भी बन पाएंगे और अच्छी तरीके से जो है अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन कर पाएंगे, अच्छे स्टूडेंट भी बन पाएंगे, अच्छे नागरिक भी बन पाएंगे। I hope आप यहाँ पे बैलेंस को स्ट्राइक करना समझ पाए। इसीलिए एक टाइम टेबल बनाना बहुत ही आवश्यक है। अच्छा, कई स्टूडेंट्स इस सेशन को इस होप से देख रहे होंगे कि सर हम टाइम टेबल बनाएं, आप बता दो सात बजे उठें या नौ बजे उठें या सुबह चार बजे उठें। इस चीज़ के बारे में मैं कोई डिक्टेशन आपको नहीं देने वाला हूं, क्योंकि हर स्टूडेंट के लिए एक अलग आदर्श होता है, उसकी बायोक्लॉक अलग तरीके से काम ये करती है। मेरी तरफ से आपको सिर्फ एक आदर्श सलाह ये होगी कि एग्जाम टाइम के अकॉर्डिंग आप अपनी बायोक्लॉक को सेट कर लीजिए। अगर आज आप देर रात तक अच्छा पढ़ पाते हैं तो पढ़ें, आप बेहद जल्दी उठ के अच्छा पढ़ पाते हैं तो भी पढ़ें, आप चाहे दरी बिछा के, खाट बिछा के, टाट बिछा के कहीं भी बैठ करके पढ़ पा रहे हैं वहां पे पढ़े, चाहे मेज या लाइब्रेरी या कहीं और बैठ के, गार्डन में बैठ के पढ़ पा रहे हैं तो पढ़े, उसके ऊपर कोई रोक टोक नहीं है, बशर्ते कि आपका फोकस जो है वह टूटे नहीं, बशर्ते कि आपका डिस्टर्बेंस और आपको डिस्ट्रैक्शंस का सामना ना करना पड़े। पहली प्रायोरिटी हमारी जो है प्रोडक्टिविटी के ऊपर होनी चाहिए कि मैं वन आवर के अंदर इतना सेगमेंट कंप्लीट कर पा रहा हूं। अगर आप पचास मिनट पचास मिनट पढ़ रहे हैं और दस मिनट का गैप लेके पढ़ रहे हैं <coughs> वह पढ़ना जरूरी है। जैसे भी पढ़ें तो <coughs> कितना पढ़ना है आप निर्धारित करेंगे, छह घंटे दस घंटे, डिपेंड करेगा कि आपके ग्रेजुएशन में कभी पॉलिटी पढ़ा ही नहीं है तो डेफिनेटली आपको ज़्यादा समय देना होगा, है ना। अगर आपने ग्रेजुएशन और मास्टर्स के अंदर पॉलिटी और आर्ट्स और सिविक्स के सब्जेक्ट्स पढ़ रखे हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे आप कम समय भी देंगे तो भी आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपकी प्रोडक्टिविटी होगी। तो आपको अब यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि जो भी आप पढ़ाई करें, जनरली आपके पास में पचास मिनट से ज़्यादा आपको नहीं बैठना है in a single sitting. Fifteen minute के बाद में आपको बेसिकली क्या करना है, टेन मिनट का गैप लेना है और यह ब्रेक लेना है। इस ब्रेक के अंतर्गत बेसिकली जाकर के कुछ और कार्य नहीं करना है, आप कुछ खा सकते हैं नॉर्मल। लगातार कहते हैं कि ग्लूकोज का लेवल बना रहना चाहिए, नॉर्मल कोई चॉकलेट हो सकती है आपके पास में, आपका खाना हो सकता है आपके पास में, है ना, चने हो सकते हैं, चने और गुड़ कहा जाता है सबसे बेस्ट आयरन का सोर्स होते हैं, गुड़ हमारी हेल्थ के लिए अच्छा होता है, ठीक है ना, इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा भी और काफ़ी सारी चीज़ें हो सकती हैं। प्लस हाइड्रेट रखें। अब जैसे मैं पढ़ा भी रहा हूँ तो मैं अपने साथ में बेसिकली वाटर बॉटल को एनी टाइम कैरी करता हूँ, अपनी व्हीकल में कैरी करता हूँ, मैं मेरी क्लास में कैरी करता हूँ, इवन मैं जब भी घर से बाहर निकलता हूँ तब भी कैरी करता हूँ। रीज़न, हम कहते हैं कि पूरा प्लेनेट अस्सी परसेंट वाटर है, हम कहते हैं कि human body itself अस्सी परसेंट वाटर है। अगर यह पानी, बायोकेमिस्ट्री अगर इसकी कहीं ना कहीं जो है हमारी बॉडी डिहाइड्रेट होने के कारण, पानी की कमी होने के कारण, आपको लगता है न्यूरॉन्स अच्छे से काम करेंगे? आपको लगता है आपकी अंडरस्टैंडिंग, आपका कॉम्प्रिहेंशन, आपकी abilities best to the best optimal level पे यूज आ पाएगी? नहीं दोस्तों। तो अतएव आपको हाइड्रेट रखना है। तो इन पाँच दस मिनट्स का यूज आप क्या कर सकते हैं, अपने आप को जो इन पचास मिनट में आपने जो एनर्जी खपाई है, लगाई है, इन्वेस्ट किया है जो अपने आप को सिंगुलर फोकस के साथ में, तो थोड़ा शरीर थकेगा, उसको थोड़ा रिजुविनेट करने के लिए, थोड़ा फ्रेशन अप करने के लिए आप इस समय का प्रयोग करें।
ना कि बेसिकली ईयर लीड लगा दिए, कोई सीरीज देखने बढ़ गए। मतलब आप आधे घंटे पढ़ रहे हैं और दो घंटे टीवी देख रहे हैं, दो घंटे मोबाइल देख रहे हैं। It should not happen. Second thing जो मैं आपको कहना चाह रहा हूं, वह हर सोशल मीडिया जो आपको गोल से दूर कर रहा है उससे दूर रहिए। मैं आपको ये चीज़ कहने की कोशिश कर रहा हूं, आज आप कितने चैनल सब्सक्राइब करेंगे, आप कितने पिक्स पे, कितने वीडियोस पे लाइक करने वाले हैं, कितने चीज़ों के ऊपर कमेंट करने वाले हैं, क्या उससे आपके जीवन में स्नेह मात्र भी, श्लेष मात्र भी डिफरेंस आने वाला है? मैं यहाँ पे एक पॉज देना चाहता हूं, आप स्वयं सोचिए उस चीज़ को। क्या आपने दिन में बैठे बैठे, आज मैं बता रहा हूं, आम स्टूडेंट जो फोन यूज कर रहा है आज की तारीख में, वह दिन में पाँच सौ से हजार शॉर्ट्स या रील को स्लाइड कर देता है, आपको महसूस भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि खाली मूवमेंट इतनी तो हो रही है, एक अंगूठे को ही तो ऊपर करना है, एक अंगूठे को या फिर एक अंगुली को ही तो बेसिकली स्लाइड करना है, हमें वो महसूस नहीं हो रहा ना, हमारा कुछ लग भी नहीं रहा है, पर वो कंटेंट आपके कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड के अंदर जा रहा है। जैसा कंटेंट आप कंज्यूम कर रहे हैं, एक एक मिनट के वीडियोस को आप जो कंज्यूम कर रहे हैं आपको पता ही नहीं। कई स्टूडेंट जो हैं डोपामीन लेवल को यूज़ करने के लिए लाफ्टर वीडियोस की तरफ चले जाते हैं, कई जो हैं आपके पास में इमोरल वीडियोस की तरफ चले जाते हैं। I highly suggest, यह आपके फ्रेम ऑफ ब्रेन को टोटल डिसरप्चर कर देगा, यह आपके सोचने के तरीके को पूरी तरीके से पंगु बना देगा, यह आपको जो है मेंटल तरीके से जो है अपंग बना देगा। सो प्लीज़ करबद्ध निवेदन है, सोशल मीडिया से जितना हेल्दी डिस्टेंस बना सके उतना बनाए। मैं यह नहीं कहूँगा कि आज आप जो है पाषाण युग की तरह जिए जहाँ पे आप किसी भी तरह की कनेक्टिविटी ना रखें। सूचनाओं के आदान प्रदान का भी एक बेसिक लेवल आप सुनिश्चित करें कि इतनी सूचना मेरे को चाहिए, मैं उतनी सूचना के लिए इंटरनेट का प्रयोग कर सकता हूं। परंतु याद रखना, अभिमन्यु नहीं बनना है। भैया तुम ढूंढने तो गए थे आपके पास में कि सर एटमॉस्फेयर में कौन सी गैस सबसे ज़्यादा मिलती है, नाइट्रोजन, और पता चले उसी के नीचे तीन चार और तुमको कोई लिंक मिल गया, उस पर क्लिक कर दिया, अच्छा अमेजॉन पे सेल चल रही है, अच्छा मिंत्रा पे सेल चल रही है, अच्छा ठीक है ये खरीद लेते हैं। वहाँ से पता चला अमेजॉन मिनी पे ये चल रहा है, उस पर पता चला अच्छा है इस प्लेटफॉर्म पे ये सीरीज आई हुई, उधर लग गए। क्योंकि आपका अटेंशन स्पैन आपको नहीं पता है। ये दिमाग जो है ना, ये जो मन जो है ना, ये दौड़ता है, है ना। यह जो आपके पास में जितनी भी आपकी, जिसको हम कह सकते हैं सेंसेस है ना, इंद्रियां, ये दौड़ रही हैं चारों दिशाओं के अंदर। इनको बार बार पकड़ पकड़ के तुमको कंट्रोल करके अपने पास लाना होगा, ये प्रैक्टिस के साथ होगा। और इस प्रैक्टिस को करते रहने के लिए तुम्हारे पास एक प्रॉपर मेंटर होना जरूरी है, तुम्हारे मन के अंदर इंटीग्रिटी होना जरूरी है, क्योंकि हर वक्त को एक टीचर या एक पेरेंट या बड़ा भाई या बहन आपके ऊपर आंखें गड़ाए नहीं खड़ा हो सकता। उसके लिए बेसिकली आप स्वयं जिम्मेदार हैं कि आप स्वयं स्वयं को अकाउंटेबल रखें।
आप सही चीज का, सही कार्य का, सही मॉरल डिसीजन का, सही एथिकल डिसीजन का चुनाव करें हर बार। जब आपके सामने कोई टीचर नहीं खड़ा हो, जब आपके सामने पेरेंट्स नहीं खड़े हो, फिर भी आपको पता हो कि आपके जीवन के अंदर कौन सी चीज का महत्व है और कौन सी चीज उपयोगी है। I hope मैं इस चीज को बहुत ही क्रिस्टल क्लियर कर पा रहा हूं आपके सामने। तो आप जितना पढ़े, पांच घंटे दस घंटे, पर ब्रेक जरूर लीजिए। इन ब्रेक्स के साथ में क्या होगा, आपको प्रॉपर रिहाइड्रेशन, रिफ्रेशमेंट हो जाएगा और उसके कारण बेसिकली आप और बेहतर तरीके से पढ़ पाएंगे। तो तीन घंटे लगातार पढ़ने की बजाय मैं ये कहूंगा आपको कि दोस्तों आप लगातार ढाई घंटे पढ़े और उनके बीच बीच में पचास पचास मिनट के अंदर दस दस मिनट के ब्रेक लेते हुए चलिए, ताकि इससे आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। क्योंकि हमारा अंत गोल ये नहीं है कि हमको तीन घंटे पढ़ना है, हमारा अंत गोल ये है कि इन तीन घंटे से चाहे हम ढाई घंटे अच्छे से पढ़ें, पर ढाई घंटे में इतना बेहतरीन पढ़ें कि जो पढ़ा है उसको मैं लिख पा रहा हूं, उसको मैं बोल पा रहा हूं, उसको मैं समझा पा रहा हूं और सहज तरीके से पेन और पेपर के ऊपर लिख भी पा रहा हूं। मतलब एंड ऑफ the day हर चीज को करना क्या आपको मेंस के अंदर ही तो बेसिकली लिखना है। अगर मेंस नहीं लिख पाए तो फिर क्या ही होगा। तो ब्रेन और पेन, इन दो चीज को पहले दिन से ट्रेन करना शुरू कर दीजिए मेरे दोस्तों। I hope we are clear. तो मंथली प्लानर बनाओ, आज से आपके लक्ष्य के बीच में कितने दिन हैं, कितने महीने बचे हैं, मंथ वाइज कि इस मंथ का मेरा क्या गोल होगा। सपोज मैं बात कर रहा हूं मार्च या अप्रैल दो हज़ार तेईस का, तो आपको वापस यहां पे उसके अंदर भी कितने वीक है, सपोज यहां पे चार वीक है या पांच वीक है, उनका पूरा प्लानर बना के चलिए कि सर इस वीक को मैं किस दिन क्या करने वाला हूं। और एक वेल प्लान चीज होगी वही आपको बता पाएगी कि आज आप क्या करने वाले हैं। क्योंकि अगर आपका मंथ प्लान नहीं है, आपका वीक प्लान नहीं है, आपका वीक प्लान नहीं है, तो आपका डे प्लान नहीं है। और when you are having no daily study planner, what is the meaning? जब प्लानर्स बनेंगे तभी तो पता चलेगा ना कि ये ज्योग्राफी कितने दिन में खत्म हो रही है, ये पॉलिटी कितने दिन में खत्म हो रही है। नहीं तो बेसिकली उधेड़ खाता ही चलता रहेगा आपके पास में, है ना। कितना बाकी है, कितना कंप्लीट हुआ, कोई नॉलेज नहीं। प्रीलिम्स का एग्जाम बाकी है, लास्ट में जाते हुए कुछ नोट्स उठाओगे, कुछ वीडियोस देखोगे, कोई मैराथन सेशंस देखेगा और जय हनुमान ज्ञान गुण सागर कूद गए लंका के अंदर। नहीं, प्लीज don't do that, है ना। माना कि आप में परम श्रद्धा है अपने <laughs> धर्म के लिए हो या फिर लास्ट के अंदर जिसको भी आप परीक्षा के लिए साक्षी मानना चाहते हैं, परंतु मैं आपको एक चीज तो बहुत ही इंपॉर्टेंटली कहना चाह रहा हूं। भगवान भी एक चीज क्लियर करके गए, भगवान साक्षात आए इस चीज को कहने के लिए तो कि बिना कर्म फल की इच्छा मत करना और कर्म कर दिया तो फल की टेंशन मत करना। इतना स्पष्ट और कौन कह सकता है।
भगवान ने तो कहा है ये सारी चीजें, है ना। तो you please perform this. एक बार लगेगा कि आपको पूरा सिलेबस सामने होना चाहिए, सारे टॉपिक सामने होने चाहिए, सारी बुक लिस्ट सामने होनी चाहिए। अच्छा कौन सी बुक लिस्ट होगी समझाऊंगा, बताऊंगा अभी सेशन में पूरा, आपके पढ़ाऊंगा नहीं सेशन में, सिर्फ वह सारी चीजें जो आपकी स्ट्रेटजी। तो कहते हैं ना सचिन तेंदुलकर, खेलना आता है कि नहीं आता उसको? आता है सर, पर क्या दो सौ रन भी बनाया? बिल्कुल बनाया सर। क्या जीरो पे भी आउट हुआ? कई बार हुआ सर। तो वही सचिन कभी दो सौ कभी जीरो, कारण क्या? उसका कारण है सर स्ट्रेटजी। अगर आपकी स्ट्रेटजी सही है, आपके डिसीजन सही है, आपके निर्णय सही है, आपकी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी सही है, आपके संसाधनों को प्रयोग करने का निर्णय सही है, तो डेफिनेटली आप अपने गंतव्य तक, अपने लक्ष्य तक बहुत ही अच्छे तरीके से कम से कम समय में पहुंच पाएंगे। तो स्टडी प्लानर्स को बनाना है प्रॉपर तरीके से, मंथली, वीकली और डेली लेवल के ऊपर, तभी वह गोल आप प्राप्त कर पाएंगे। और हमेशा आपको मेमोरी को, पावर को बढ़ाने के ऊपर जितना कोशिश कर सकते हो करना चाहिए, ठीक है ना। हमेशा याद रखना चाहिए आपके पास में कि कोई तरह का आप निगेटिव या एक्सेस पॉजिटिव माहौल लेकर के कैरी ना करो। नकारात्मकता तो बिल्कुल आपके दिमाग में नहीं होनी चाहिए, नो नेगेटिविटी एट ऑल। किसी ने बुरा क्या करने दो, कोई गलत कर रहा है करने दो, क्या करोगे प्रूफ करके उसको? What will you gain by proving anything to them? सोचो, जो सही है वो तो सही है, पर जो गलत है आपको लगता है कि उस बीस, तीस, चालीस, पचास वर्ष के मनुष्य के द्वारा बोली जाने वाली सही या गलत चीजें आपके समझा देने से वह पूरा का पूरा उसका जीवन का रुख बदल जाएगा। ना ही हम कृष्ण हैं, ना ही अगला अर्जुन, है ना। तो आप अपना ज्ञान अपने आप तक रखें, अपना पूरा ध्यान किताबों में रखें और किसी को सुधारना नहीं है। आप बदलो, जुग बदलेगा। अपने आप में बदलाव लाओ, दुनिया में उसका रिफ्लेक्शन अपने आप दिखेगा। तो कोई तरह का निगेटिव एनवायरनमेंट अपने दिल में, दिमाग में, किताब हाथ में है तब नहीं रखना है ना। मन साफ रखो, दुनिया से किसी से थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो रही है तो उससे क्षमा मांग लो, या उसने कोई प्रॉब्लम कर दी तो उसको माफ कर लो, ठीक है ना। और सकारात्मकता भी ज्यादा नहीं, एक्साइटमेंट भी कोई ज्यादा नहीं होना चाहिए, है ना। पता चल रहा है कि घर वालों ने पढ़ने के लिए तुमको भेजा था और तुम बेसिकली जो है एक्सेसिवली किसी के साथ में जो है दोस्ती निभा रहे हो, लड़का लड़का हो चाहे लड़का लड़की हो, है ना। तो हर चीज का एक समय होता है। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ व संन्यास, याद रखने की कोशिश करो। अगर तुम गृहस्थ को ब्रह्मचर्य के पहले लेके आ जाओगे तो याद रखना वह गृहस्थ कहीं भी कभी भी सफल नहीं होगा और वापस उसको ब्रह्मचर्य की तरफ लेके जाना होगा। यहाँ पे ब्रह्मचर्य सेलिबेसी नहीं है, ब्रह्मचर्य का मात्र एक मूल मंत्र है, ब्रह्म मीन्स ज्ञान मीन्स नॉलेज। आप you are aspiring toward the knowledge, that is the brahmacharya. तो जब तक आपकी नॉलेज की, ज्ञान की पूर्ति पूरी नहीं होती, आप गृहस्थ के लायक नहीं हो, आप दूसरे की जिम्मेदारी उठाने के लायक नहीं हो, आप समाज में जिम्मेदारियों का निर्वहन पूर्ण तरीके से नहीं कर पाएंगे। और आपको लग रहा है कि आधी अधूरी तैयारी से अगर आप कर पाएंगे दोस्तों तो अटर फेलियर बन जाओगे खुद के और अपने दोस्त या अपने पार्टनर की नज़र में भी। तो इससे पहले कि मैं इस वाटर बॉटल से एक ग्लास के अंदर पानी डालूं, इस वाटर बॉटल में पानी भी तो होना चाहिए। तो तुम अपने जीवन में से कुछ ऊर्जा या कुछ प्रयास या कुछ एफर्ट्स किसी के लिए लगाओ, पहले अपने आप को तो इस काबिल बनाओ। राइट और रॉन्ग? I hope आप इस तर्क को समझ पा रहे हैं, ठीक है। तो किसी भी तरह नहीं तो ज्यादा सकारात्मक हुए, नहीं ज्यादा नकारात्मक हुए। कहते ना कि ना कहा ना ही किसी से दोस्ती, ना ही काहू से बैर, किसी से ज्यादा नहीं, हेल्दी डिस्टेंस है ना, एक हाथ की दूरी सबसे। ये मेरा दोस्त है उससे भी एक हाथ की दूरी, ये मेरा दुश्मन है उससे भी एक हाथ की दूरी। क्यों जरूरी है? ताकि मानसिक संतुलन बना रहे। ये इमोशंस है, है ना, एक तरीके से पूरी भावनाओं का सागर है। इसमें भावनाओं के जब ज्वर और पाटा, ज्वार और पाटा बेसिकली आता रहता है ना, और उस समय बेसिकली आप नहीं पढ़ पाते हो, नहीं सो पाते हो, नहीं खा पाते हो, वह नहीं हो, इसीलिए बेसिकली क्या करना है हमको, चार हाथ की दूरी, किताबों के ऊपर ध्यान है जरूरी। चलो, pay attention and engage all the senses, है ना। जब भी आपका ध्यान, आपका अटेंशन हटा, आपकी मेमोरी लॉस हो जाती है। आप सोचो, कई बहुत ही बेसिक चीज होती है, आपसे कोई पूछ लेता है, अचानक से जब आपका अटेंशन उस तरफ नहीं होता है तो आप भूल जाते हैं, अरे यार क्या था, अरे मेरा एग्जाम सेंटर कहाँ आया था, एग्जाम सेंटर, मेरा रोल नंबर क्या था, अच्छा मेरे जीमेल का पासवर्ड क्या था। अटेंशन गायब, मेमोरी लॉस होना शुरू हो जाता है आदमी का। तो जब भी आप टेंशन लोगे, जब भी आपका अटेंशन गायब होगा, तब तब आपका मेमोरी लॉस होगा। तो कभी भी आपको टेंशन नहीं लेना है या फिर अपने ध्यान को नहीं भटकाना है। अटेंशन हमेशा आपका जो है अपने लक्ष्य की तरफ बना रहे आपके पास में, है ना। Recall, share the experience and use the sensory cues, exercise and eat more healthy. हमेशा याद रखना, जैसे मैंने कहा ना अभी कि सर पचास मिनट पढ़ लो और दस मिनट का गैप ले लो, है ना, वन आवर के अंदर। तो ये जो दस मिनट का गैप है, इसमें कोशिश करो कि सर दो से तीन मिनट तुम एक्सरसाइज कर रहे हो। क्या कर रहे हो? You are exercising, आप उसमें व्यायाम कर रहे हो, आप प्राणायाम कर लो, आप मेडिटेशन कर लो, आप अनुलोम विलोम कर लो, आप कपालभाति कर लो, आप पुशअप्स लगा दो, आप रोप स्किपिंग कर लो, है ना, रस्सी कूदना जिसको कहते हैं। कुछ भी नहीं हो रहा, दंड बैठक लगा दो आप, है ना। पूरा ब्लड का सर्कुलेशन होना चाहिए, टॉप टू बॉटम आपके पास में पूरा ब्लड सर्कुलेट होना चाहिए, प्रॉपर ऑक्सीजन पहुंची, ये फ्रेशनेस आपको महसूस होगी, वापस लग जाओ किताबों के ऊपर, है ना। वो जो ऊर्जा होगी ना आपकी, वही आपको जो है सफलता की तरफ लेके जाएगी, ठीक है ना। और हमेशा याद रखो, मेडिटेशन बहुत जरूरी है। मैं मेरी बात करता हूं आपके पास में, जब मैं यूनिवर्सिटी के एग्जाम्स लिख रहा था तो मैं हर एग्जाम के अंदर तीन घंटे की परीक्षा होती है यूनिवर्सिटी के एग्जाम्स में जनरली, और उन तीन घंटे के अंदर, उन तीन घंटे के दौरान क्या करता था, जैसे ही पेपर आ जाता था, पेपर हमारे सामने आ गया, तीन घंटे का समय एक सौ अस्सी मिनट है, मैं शुरुआत पेपर को उठाता, देखता क्या प्रश्न आए हैं, वापस उस प्रश्न पत्र को रख देता और उस प्रश्न पत्र को रख के पांच मिनट लंबी सी सांस लेकर के, लंबी सी सांस लेना, लंबी सी सांस वापस छोड़ो, इनहेल एक्सहेल, और अपने आज्ञा चक्र पे ध्यान रखो, मेडिटेट करो। मेडिटेशन क्या करता है आपके पास में? आपके न्यूरॉन्स को एक ऑर्डर के अंदर अरेंज करता है, आपके न्यूरोनल सिग्नलिंग को स्ट्रॉन्ग करता है, रिकॉल कैपेसिटी को बढ़ाता है, आपकी न्यूरल नेटवर्किंग को स्मूथ कर देता है, है ना। कई बार आपको बार बार रिकॉल करने में यूं आंखें मीचनी पड़ती हैं, आंख को बार बार जोर लगाना पड़ता है, ऊपर की तरफ ध्यान, अरे यार क्या था वो, कोई कंसेप्ट तो था, अल्फ्रेड वेगनर कहाँ नाम सुना था मैंने, अरे यार वो वो रिएक्टर स्केल किसका स्केल था आपके पास में, है ना। तो ये सारी चीज़ों के लिए इतना अपन कहीं कहीं रुक से जाते, झुक से जाते, कहीं क्लॉग से हो जाते। रीजन क्या है उसका? The reason is this, reason is your neural network has clogged somewhere. वो अनक्लॉग हो, इसके लिए प्रॉपर प्राणवायु अंदर तक पहुंचे, इनहेल एक्सहेल प्रॉपर तरीके से हो, लंबी सांसें लो, पांच मिनट दस मिनट, आपको लगेगा एक सौ अस्सी मिनट में से मैं दस मिनट उस पर वेस्ट करूंगा, वो दस मिनट वेस्ट नहीं, तुमने इन्वेस्ट किए। बाकी बच्चे जो दस पंद्रह बीस मिनट दूसरी जगह पे खर्च कर देंगे, तुमने से उसी में से पांच मिनट निकाल करके मेडिटेट कर लिया, अपने आप को दुनिया से आइसोलेट करके अपने आप को पूरी तरीके से केंद्रित कर दिया उन्हीं बीस पच्चीस प्रश्नों पे जो आपको प्रश्न पत्र में लिखने हैं। तो मेडिटेशन बहुत जरूरी है, चाहे आप घर पे तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप एग्जाम हॉल में हैं, चाहे कहीं भी हैं। तो दिन में कहा जाता है कि चौबीस घंटे में कम से कम चौबीस मिनट तो मेडिटेशन जरूर करो। सुबह दस मिनट करो, शाम को दस मिनट करो, मेडिटेशन जरूरी है। और यह मेडिटेशन कोई रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है, यह मेडिटेशन आपका खुद से स्वयं से साक्षात्कार है। आपको इस दुनिया से बेसिकली कट करके आपकी सारी समस्याओं को बेसिकली खुद के अंदर ही लेके आना है, उनका सुझाव भी खुद को देना है, उनका निराकरण भी खुद ही करना है, और आप देखेंगे कि आप खुद कर भी पा रहे हैं। ये विजुअलाइजेशन होता है मेडिटेशन के अंदर, that is very important, that is very important. और हर चीज़ का रिकॉर्ड जरूर रखो, एक प्रॉपर जर्नल मेंटेन करो कि सर इस दिन मैंने क्या किया, आज मैंने कौन कौन से पांच लक्ष्य पांच टारगेट चुने थे, उसमें से कितने लक्ष्य मैंने कौन से तीन चार टारगेट पूरे किए, कौन सा अधूरा रह गया, इस हफ्ते में मेरे को क्या क्या टारगेट लिए, कौन से अधूरे रह गए, कौन से पूरे किए मैंने, इस महीने में इस तरीके से कौन से मैंने टारगेट पूरे किए, कौन से अधूरे रह गए। तो एक ट्रेंड आपको पता चलेगा, अच्छा मेरी हैबिट्स ऐसी है, मैं इस सब्जेक्ट में स्ट्रांग हूँ, इस सब्जेक्ट में वीक हूँ, मैं इस समय अच्छा पढ़ पा रहा हूँ, इस समय मेरा अटेंशन कम हो रहा है, इस समय मेरा डिस्ट्रैक्शन ज़्यादा हो रहा है, इस चीज़ से मैं ज़्यादा परेशान हो रहा हूँ, ये चीज़ जो है मेरे को ज़्यादा कंफर्ट कर देती है। तो आप धीरे धीरे उस पैटर्न को पढ़ पाएंगे। पर अगर सोचो आप अपने समय को कैसे व्यतीत कर रहे हैं, अपने पैसे को कैसे व्यतीत कर रहे हैं, अपने जो है एफर्ट्स को किस तरीके से स्पेंड कर रहे हैं, अगर आपके पास उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, then there is no meaning in that. हम कहते हैं कि लाला लोग हैं वो दुनिया में बहुत ही ज़्यादा आगे बढ़े हुए, कारण क्या है भाई? उनकी पिछली दस पुश्तों ने यहाँ पे पांच रुपए का धनिया भी खरीदा है, वो भी लिखा हुआ है अभी। समझने की कोशिश कर रहे हो?
तो अपने संसाधनों का, और आपके पास में कौन सा सबसे बड़ा संसाधन है? समय, आपकी ऊर्जा, आपकी एनर्जी, आपके प्रयास, आपके एफर्ट्स, आपके इमोशंस, है ना, उनको आप कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हो उसका प्रॉपर लेजर मेंटेन करके रखो, उसका प्रॉपर ट्रैक रखो। शाम को जर्नल लिखो जो आपके परीक्षा के समय कहीं न कहीं आपके साथ में एक मॉरल सपोर्ट का काम करेगा। एट the same time जब सेलेक्ट हो जाओगे तो उसको पढ़ते हुए ही कहीं न कहीं खुशी से आंखें नम हो जाएगी और किसी और के लिए मोटिवेशन का रास्ता बन जाएगा वो। समझ रहे हो? I hope it is quite clear. तो हमेशा अपने माइंड के साथ में सबसे पहली दोस्ती निभाना सीखो। जो आप हो, जो आपको लगता है कि मेरा नाम ये, मेरा सरनेम ये, मेरी कास्ट ये, मेरे पिता ये, मेरी माता ये, मेरी ग्रेजुएशन ये, मेरी हाइट ये, मेरी बॉडी ये, मेरा जेंडर ये, है ना, ये मेरी क्वालिफिकेशन, इतना मैं स्मार्ट हूँ, इतना मैं इंटेलिजेंट हूँ, भैया तुम बस टेन परसेंट हो। तुम्हारे ब्रेन का नाइन्टी परसेंट जो है तुम्हारे कंट्रोल में नहीं है। नाइन्टी परसेंट कंट्रोल में नहीं है। कैसे कंट्रोल में नहीं है? क्योंकि नाइन्टी परसेंट तो ऑटोमेटिक काम कर रहा है। You don't know कि उसको कैसे इंस्ट्रक्शन देने हैं, जिसको हम लोग कहते हैं अवचेतन मस्तिष्क, सबकॉन्शियस माइंड। आप कुछ सोचते हो, सोचते हो, सोचते हो, पर आपका दिमाग फिर लगातार उसी के ऊपर ही सोचता है, सोचता है, सोचता है। आप निगेटिव सोचते हो, वो लगातार नब्बे टाइम आपको निगेटिव सोचता रहेगा। आप पॉजिटिव सोचोगे, यह बहुत ही स्ट्रांग वे में आपको वापस पॉजिटिव रेस्पॉन्स भी देगा। तो हमेशा आपको ट्रेन किसको करना होता है? रिएक्शन, सक्सेस आपको किससे लेनी है? सबकॉन्शियस माइंड से, जिसको अवचेतन मस्तिष्क कहा जाता है। और यह अवचेतन मस्तिष्क जो है दोस्तों आपके पास में बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह आपकी लाइफ का पूरी तरीके से आयाम चेंज कर देगा। जो लाइफ में आपको लग रहा है कि रिजल्ट नहीं मिल रहा, आपको लग रहा फोकस नहीं मिल रहा, आपको लग रहा लेजीनेस ज़्यादा, आपको लग रहा टेंशन ज़्यादा, आपको लग रहा है भैया दुनिया खत्म है, यही सबकॉन्शियस माइंड को अगर सही तरीके से प्रोग्राम किया तो यही आपके जीवन में पूरी तरीके से जो है एक सौ अस्सी डिग्री चेंज लेके आ सकता है। कैसे, इसको समझने की कोशिश करें तो आपका जो भी बिलीफ है, जितने भी इमोशंस हैं, जितनी भी लॉन्ग टर्म मेमोरी हैं, जितने भी रिएक्शंस है, जितनी इमेजिनेशन आप करते हो, है ना, हर एक चीज, फियर है, इंट्यूशन है, सेल्फ इमेज है, वैल्यू सिस्टम है आपका, हर चीज इसी से आती है जिसको हम सबकॉन्शियस माइंड कहते हैं। कॉन्शियस माइंड क्या है? लॉजिकल थिंकिंग है, इच्छा शक्ति है, long term short term memory है, क्रिटिकल थिंकिंग, ये सारी चीजें होती है short term thinking. Short term thinking यह चीज के लिए आदमी को ट्रेन किया जाता है, इस चीज के लिए आदमी को ट्रेन किया जाता है। शॉर्ट टर्म थिंकिंग के लिए, क्रिटिकल थिंकिंग के लिए ट्रेन कर सकता हूं, will power के लिए बार बार मैं ट्रेन कर सकता हूं, गिव अप नहीं करना, गिव अप नहीं करना। आर्मी में, एयरफोर्स में, नेवी में क्या किया जाता है, आदमी को इसी के लिए तो ट्रेन किया जाता है। लॉजिकल थिंकिंग है ना, मैथमेटिक्स है, साइंस है, डिराइव करना, कंसेप्ट को लर्न करना, वो सारी चीज वहीं से होती है। पर इससे भी दस गुना भयंकर है, कहते हैं ना, it is just a tip of the iceberg, conscious mind, मस्तिष्क। अवचेतन तो बाकी का नब्बे प्रतिशत है भैया आपके सामने, तो इसको टैप कर दिया तो लाइफ झिंगा लाला। And how to do that? जब जब आपके, अच्छा ये सबसे पहले इसको समझ लो, सबकॉन्शियस क्या क्या कर सकता है। सोचो आपका नाम क्या है, आपके पिताजी, आपके माताजी, आपके दादी जी, आपके दादाजी, आपके नानी, आपके नाना, आपके मामी, आपकी बुआ, आपकी बहन, आपका भाई, आपका बेड, आपका बिस्तर, आपका ब्लैंकेट, आपका तकिया, आपका ब्रश, आपके शूज, आपके पिलोज, आपके सॉक्स, आपके घर का डोर, आपका गांव, आपका शहर, आपका बेस्ट फ्रेंड, आपकी स्कूल, आपका प्रिंसिपल, आपका कॉलेज। याद आए? क्या सबके नाम लिखे आ रहे थे? नहीं। क्या चीज नजर आ रही थी? इमेजिनेशन। सोचने की कोशिश करो। इसी तरीके से अगर मैं बात करूं इग्नियस रॉक्स क्या है, अवसादी चट्टानें क्या है, कायांतरित चट्टानें क्या है, रॉक साइकिल क्या है, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल क्या है, एटमॉस्फेयर क्या है, ये सारी चीजें भी ऐसे रिफ्लेक्ट करके आ सकती है, प्रोवाइडेड कि तुम इनको ट्रेन करके चलो, तुम इनको ट्रेन करके चलो। पर तुम इसको तो ट्रेन करते नहीं हो, क्योंकि बचपन से हमको पढ़ाया जाता है पैसेज फॉर्मेट में। किस फॉर्मेट में पढ़ाया जाता है बच्चों? पैसेज फॉर्मेट में, गद्यांश फॉर्मेट में। कभी इमेजिनेशंस को, कभी सबकॉन्शियस को टैप करना सीखा ही नहीं हमने। परंतु आपका माइंड किस फॉर्मेट में काम किया? सोचो। हिमालय, क्या नजर आया? नजर आया एक माउंटेन जो हिम आच्छादित है, पूरी बर्फ से ढकी हुई है। तो सिचुएशंस किस तरीके से जनरेट की जा सकती है, मेमोरी किस तरीके से डेवलप की जा सकती है, अपने आप प्रोडक्टिविटी किस तरीके से बढ़ाई जा सकती है। टाइम मैनेजमेंट से ज़्यादा जरूरी है आपके पास में माइंड मैनेजमेंट, है ना। इसलिए कहते हैं आपके पास में मनः दशा, मनोदशा सबसे महत्वपूर्ण चीज होती है, क्योंकि इसको अगर आपने ओरिएंट करना, इसको आपने सकारात्मक करना सीख लिया तो आप प्रोक्रेस्टिनेशन से, आप टालम टोल से, आप नकारात्मकता से हमेशा दूर रहने वाले हैं। I hope this is quite clear. तो आपका जितना भी इमेजिनेशन हो सकता है, जो चीज आप सोच नहीं सकते, जो आपको सबकॉन्शियस माइंड, वो अवचेतन मस्तिष्क दे सकता है। अब ये कनेक्टिविटी कैसे होती है कॉन्शियस की, सबकॉन्शियस की? इसकी कनेक्टिविटी होती है, इसकी कनेक्टिविटी होती है जब जब आपकी प्राणवायु आपके शरीर में जाती है तब तब आपका कॉन्शियस माइंड अलर्ट रहता है। और जब आप प्राणवायु को रोक लेते हैं मेडिटेशन के दौरान, प्राणायाम के दौरान, तब तब आप डायरेक्टली कहाँ चले जाते हैं? सबकॉन्शियस में चले जाते हैं। रात को आपकी सांस, आपकी धड़कन एकदम कम हो जाती है, सपनों की दुनिया में चले जाते हैं, इमेजिनेशंस की दुनिया में, फील की दुनिया में, intuitions, energy, belief, emotion, long term memory, बचपन की यादें आ रही होती है तुमको, ननिहाल में क्या हुआ, ददियाल में क्या हुआ, मामा के घर, बुआ के घर, गांव में क्या हुआ था, तुम्हारे बचपन की घटनाएं तुमको याद आने लगती है, है ना? होता है कि नहीं होता है? होता है कि नहीं होता है? तो तुम उस चीज में चले जाते हो। तो यहां पे क्या मैं बिना नींद में जाए, बिना सपनों में जाए, क्या मैं कनेक्शन एस्टैब्लिश कर सकता हूं? Yes, how to do that. उसके लिए प्राणायाम जरूरी है, है ना। जैसे आप अपनी हवा को, अपनी श्वास को इनहेल कीजिए, एयर को इनहेल कीजिए और श्वास अंदर लेते हुए आप कम से कम पांच सेकंड दस सेकंड को सांस रोक के रखें, आंख को बंद रखें और आज्ञा चक्र पे ध्यान रखें। अभी करके देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके।
आपको एक चीज महसूस होगी कि आप लगातार जो भी, अभी जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूं, आप मेरे को सुन रहे हैं, बट स्टिल आपके बैकग्राउंड में कई नॉइजेज आ रही है, कोई काम बाकी पड़ा है, कोई स्कूल, कोई कॉलेज, कोई जॉब, कोई घर का काम है ना, कोई फेस्टिवल का काम, कोई हेल्थ की प्रॉब्लम, कोई फाइनेंस की प्रॉब्लम, कोई पढ़ाई की प्रॉब्लम, दसों प्रॉब्लम आपके दिमाग में चल रही है बैक ऑफ the mind. पर क्योंकि एक सेंस आपके कान में है ना, जो ये ध्वनि है आपके कर्णपट पे पड़ रही है, तो पहले आपको डोमिनेंट क्या दिखाई दे रहा है, जे जे सर का चित्र दिखाई दे रहा है और जे जे सर की आवाज सुनाई दे रही है। तो सबकॉन्शियस माइंड एक्टिव नहीं है, आपका कॉन्शियस माइंड एक्टिव है। अब कॉन्शियस माइंड को रोकना है तो आप सांस को रोक के देखिए, जस्ट होल्ड your heart, है ना, सांस को रोकिए, इनहेल, होल्ड, थॉट्स आना बंद हुए ना, अगेन इनहेल, होल्ड। पहले जो दस पंद्रह बीस थॉट्स आपके माइंड में पैरेलल एक्टिव थे, उसमें से अब एक दो थॉट्स ही देखेंगे और उसमें भी सिर्फ वही थॉट दिखेगा जो आपके सामने है। जैसे अभी ये चित्र दिख रहा होगा या आवाज सुनाई दे रही होगी। वापस इस वीडियो को रोक करके दस पंद्रह मिनट ये या दस पंद्रह बार आप ये करके देख लीजिएगा, है ना। तो उस वक्त आप जो भी चीज सोचेंगे, जो संकल्प लेंगे, वो आपका सबकॉन्शियस माइंड के साथ में इंटरेक्ट करेगा कि नहीं भैया, मुझे जीवन में चुनौतियों से ऊपर उभरना है, मुझे जीवन के अंदर बेहतर करना है, no matter how hard it is, I am going to make it. जीवन में कितनी भी कठिनाइयां, कितनी भी चुनौतियां, कितने भी बेसिकली मेरे सामने जो है पहाड़ क्यों ना खड़े हो जाए, मैं बेसिकली अपने लक्ष्य को, अपने गोल को साध के रहूंगा, अपने संसाधनों का, अपने समय का संपूर्ण तरीके से पूर्ण उपयोग करूंगा, अपने मेंटर्स का, अपने पेरेंट्स का नाम ऊंचा करूंगा, अपने देश के लिए अपने आप को एक पॉजिटिव एसेट बन के दिखाऊंगा। तभी तो वो चीज बात बनती है, यस और नो। तो आप जो भी लक्ष्य बना रहे हैं, जो भी प्लानिंग कर रहे हैं, उसको इस तरीके से एक्सहेल और इनहेल के साथ में करने की कोशिश कीजिए। कई लोगों को बेसिकली ये चीजें जो हैं प्रैक्टिकल नहीं लगेगी, बट अगर आपने इस चीज को किया, हफ्ते भर भी किया, तो आप खुद इस वीडियो पे आएंगे और कमेंट में लिख के जाएंगे, जय जय सर जो बोला था चीजें काम करने लगी। चीजें कैसे काम करने लगती है? कोई एक चीज जो आपको इंटरेस्ट करती है बचपन की, कोई भी याद है आपकी मेमोरी अभी भी देखो, अब सोचो आपके बेस्ट फ्रेंड के साथ में, है ना, आपके दोस्तों के साथ, आपकी सहेलियों के साथ बचपन की कोई यादें याद आ रही है? कहां से याद आ रही है यार? लगातार इतना ऑडियो, इतना विजुअल्स हमारे माइंड में कहां स्टोर हो रहा है? सबकॉन्शियस माइंड में स्टोर हो रहा है। तो जितना हम याद नहीं कर सकते उससे हजार गुना तो ये याद रख सकता है, जितना हम लिख नहीं सकते उससे हजार गुना ये लिखवा सकता है, जितना सोचने के लिए हमको टाइम लगेगा। अगर मैं आपको ये चीज कहूं कि भैया तुम मेरे को हिमालय की फोटो निकाल के बताओ इंटरनेट से, इंटरनेट खोलोगे, गूगल पे जाओगे, हिमालय टाइप करोगे, फोटो निकाल के लाओगे, पांच सेकंड लगेगा। पर अगर मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ माउंट एवरेस्ट एंड हिमालयाज, तो आपको एग्जैक्टली एक माउंटेन हाथों हाथ फ्लैश हो रही है। अभी दिमाग में जो चित्र नजर आ रहा है वो क्यों नजर आ रहा है? इमेजिनेशन। वो कौन कर रहा है? सबकॉन्शियस माइंड कर रहा है, क्योंकि यह रिस्टोर करता है, रिपोजिटरी है उन सारी चीजों के बारे में जो आप जाने अनजाने अपने अंदर ले रखे हैं, इंफॉर्मेशन को, सुख को, दुख को, भावनाओं को। अब सोचो उन्हीं चीजों को अगर आप इस तरीके से ट्रेन कर दो कि सिर्फ वही इंफॉर्मेशन अपने पास में रखो जो आपको अपने लक्ष्य के अंदर, अपने गंतव्य में, आपकी परीक्षा में काम आए, कहना ही क्या। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। So whatever we plant in subconscious mind, it nourishes with the repetition, emotions and will uh, uh, emotions will one day become reality. ये चीज सबसे जरूरी है। आज की तारीख में जो भी आप अपने अवचेतन मस्तिष्क के अंदर प्लांट करने वाले, सीड करने वाले, जर्मिनेट करने वाले, उस बीजारोपण करने वाले कि मैं ये काम करूंगा, मैं ये काम कर सकता हूं, मैं ये काम करके रहूंगा, करके रहूंगी, मैं कर सकती हूं, मैं करूंगा, मैं पीसीएस बन सकता हूं, मैं पीसीएस अधिकारी बन जाऊंगी, ठीक है ना। आज जो भी सपने का, आज जो भी ड्रीम का, आज आप जो है यहाँ पे जो है अंकुरण करने वाले हैं, प्लांटेशन करने वाले हैं सबकॉन्शियस के अंदर, और उसको याद रखना, फिर रिपीटेशन भी करना जरूरी है। और रिपीटेशन भी खाली ऐसे ही नहीं कि मैं पीसीएस, मैं पीसीएस, मैं P C S, no, with repetition emotions भी जरूरी है। उसके साथ में आपने को पूरी तरीके से भावना से जुड़ना होगा, आपको पूरा भाव उसके लिए समर्पण का रखना होगा कि नहीं, मेरे पूरे शरीर का, इस पंचभूत शरीर का, मेरे सारे समय का, मेरे सारे संसाधनों का, सारी ऊर्जा का मैं सही और सटीक प्रयोग करने वाला हूं अपने लक्ष्य की, अपने गंतव्य की प्राप्ति के लिए। और उन्हीं रिपीटेशंस को लगातार आप इस कॉन्शियस सबकॉन्शियस के कनेक्शन के साथ कीजिए, एक न एक दिन मैं बता रहा हूं आपको, इससे भी और बेहतर कर जाएंगे आप जीवन में। यस, क्योंकि जो आप सोच नहीं सकते हैं वो आपको आपका सबकॉन्शियस दे सकता है, वो आपका अवचेतन आपको दे सकता है। लिखने की कला, बोलने की कला, मैं नहीं बोल पाता था पहले इंग्लिश के अंदर, हिंदी के अंदर बहुत फ्लुएंटली। मैं राजस्थान के एक छोटे से गांव से आता हूं, मैं अपने पूरे गांव में पहला ग्रेजुएट हूं, मैं अपने पूरे परिवार में पहला ग्रेजुएट हूं। तो समझाने की मैं क्या कोशिश कर रहा हूं आपको कि सर, हम अपने मां के पेट से नहीं सीख के आते सारी चीजें, हमको सीखने के लिए अपने आसपास के वातावरण और अपने अंदर दिए गए दिमाग का यूज करना होता है। तो दो कानों के बीच में जो दिमाग है, ये जो मशीन है, ये अनंत संभावनाओं को अपने अंदर लिए हुए है, और इन अनंत संभावनाओं को आप किस तरीके से प्रयोग कर पाते हैं, यही एक आम मनुष्य के अंदर और एक महान मनुष्य के अंदर विभेद करती है। अब डिसीजन आपको लेना है, क्या आप वो कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सिविल सर्विस की तरफ जाना है, आई ए एस की तरफ जाना है, पी सी एस की तरफ जाना सबको है, है ना। इच्छा सब में, क्या इच्छा शक्ति है? अगर वो इच्छा शक्ति है तो काफी समस्या आएगी, रिस्क लेना पड़ेगा, है ना। कोई आदमी शादी कर रहा है, कोई आदमी धंधा कर रहा है, कोई नौकरी कर रहा है, और तुम यहाँ पे एन सी ई आर टी पढ़ रहे हो, रिजेक्शंस देखना पड़ेगा। कोई लोग कहेंगे ये फालतू आदमी, किताबी कीड़ा, पहले भी पढ़ रहा, अभी भी पढ़ रहा, बीस का हो गया, पच्चीस का हो गया, तीस का हो गया, अभी भी पढ़ रहा। कई लोग तुमको जो है एडवर्सिटी पैदा करेंगे, कई बदलाव आएंगे तुम्हारे जीवन में, करेज रखना होगा, डाउट्स पैदा होंगे, कई लोग क्रिटिसाइज करेंगे, फिर भी डिसिप्लिन नहीं छोड़ना है तुमको। कई फेलियर भी आएंगे, prelims रुक गया, कई बार मेंस रुक गया, तो भी क्या हार्डवर्क करते जाओगे, धीरे धीरे परसिस्टेंस, सततता और धीरज के साथ में एक दिन तुम सफलता की तरफ जरूर जाओगे। सिर्फ अपने आप को बस इतना सा कहता रहना है कि भैया मेरा माइंड क्लियर है, मैं फोकस्ड हूं, मेरा गोल जो है वह आप सभी के गोल से अलग है। मेरा गोल शाम का आटा नहीं लेके आना है, मेरा गोल इस चार महीने की फसल को उगाना नहीं है, मेरा गोल जो है वह इस जनरेशन को ही नहीं, आने वाली सात जनरेशन को ही नहीं, आने वाली सैकड़ों जनरेशन को सुधारना है, इस भारत को सुधारना है, इस समाज को सुधारना है, इसका ही बन के रहना है। तब तो वो बेसिकली जो है अपने से भी बड़ा लक्ष्य आप लेके चल रहे हो। अदरवाइज वही चीज है, टेन टू फाइव का जॉब करोगे, उसके बाद में वही एक तारीख का वेट करोगे, ई एम आई भरोगे, वापस एक तारीख का वेट करोगे और जीवन कोल्हू के बैल की तरह हो जाएगा। नहीं तो यहाँ पे ये कोई नौकरी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे लोग पैसे के लिए नहीं आते, यहाँ पे लोग आते हैं देश सेवा के लिए, राष्ट्र सेवा के लिए, राष्ट्र निर्माण के लिए, सोशल सर्विस के लिए, राइट। तो यह कहा जाता है प्रशासनिक सेवा है, ना कि प्रशासनिक आपके पास में कोई आ, आ, यह ब्यूरोक्रेसी का काम जो होता है इसको नौकरशाही कहा जाता है भैया, है ना। तो ये अपने आप में ही एक अभूतपूर्व कार्य है। मूविंग फॉरवर्ड, टाइम मैनेजमेंट बहुत ही जरूरी है। हमेशा लॉन्ग टर्म गोल रखिए, कभी भी ये मत सोचिए कि मैं आज क्या पढ़ूंगा, ये सोचिए इस वीक और इस मंथ में मेरा क्या टारगेट्स रहने वाले हैं। हमेशा प्लान करके उस टारगेट को लेकर चलिए और प्रायोरिटाइज कीजिए कि सर मेरा जो तीन लक्ष्य हैं इस महीने के अंदर, मैं पहले एक दो हफ्ते के अंदर कौन सा कार्य करने वाला हूं, फिर अगले हफ्ते में कौन सा कार्य करने वाला हूं, उसको प्राथमिकताओं से करिए। और हमेशा कई लोगों को आपको मना भी करना होगा, भैया मेरे को करना है ज्योग्राफी कंप्लीट, सपोज पढ़ाई करनी है मेरे को, ज्योग्राफी कंप्लीट करना है, इस हफ्ते कंप्लीट करना है, सेक्शनल अगले हफ्ते अगले संडे को मॉक टेस्ट लिखना है। पर अब आ गई भैया हमारे डिस्टेंट रिलेटिव की शादी, अब उस शादी में हम क्या करेंगे, जाएंगे कि नहीं जाएंगे। एक का बर्थडे आ गया, गर्लफ्रेंड का बॉयफ्रेंड का बर्थडे आ गया, हस्बैंड वाइफ का किसी का बर्थडे आ गया, दोनों में से एक का, मम्मी और पापा बोल दिया कि नहीं हमको तुम्हारे साथ तुमको लेके चलना है, कहीं और चल जाएंगे। क्या आप में इतना जज्बा है, क्या आप में इतना आत्मविश्वास है और क्या आप में इतना डिसिप्लिन है कि आप यहाँ पे उनको मना कर सके, अपने दोस्तों को, अपने परिवार वालों को, अपने नियर एंड डियर और दूर वालों को भी, कि सर मेरा समय मेरा नहीं है, मेरा समय जो है मैं पुस्तकों को दे चुका हूं और मेरा समय जो है पांच साल बाद में आपका होगा, अभी मेरा समय जो है राष्ट्र निर्माण में और व्यक्तित्व निर्माण में लगा हुआ है। ठीक है, तो डेडिकेटेड स्पेस और टाइम जरूर देख लीजिए हमेशा कि भैया मैं इस कॉर्नर में बैठ के पढ़ूंगा, चाहे आप एक टाट बिछा के पढ़ रहे हो, चाहे आप चेयर लगा के ही पढ़ रहे हो, चाहे आप बिस्तर में पढ़ रहे हो, कैसे भी पढ़ रहे हो, छत पे जाके पढ़ रहे हो, कैसे भी पढ़ रहे हो, फर्क नहीं पड़ रहा मेरे भाई, दिमाग में खोपड़ी में जानी चाहिए वो बात, बस अटेंशन से पढ़ना है वो चीज को बस। अगर आप वह कर रहे हो, that's it, game is in your hand. आप अभी भी बेसिकली जो है इस युद्ध को जीत पाओगे, है ना। आपका टाइम आपका हो और प्लेस आपका हो, जहां पे आपको कोई डिस्टर्ब ना करे, वो सुनिश्चित जरूर कर देना। और बजट करो हमेशा कि फिफ्टी मिनट्स में मैं क्या करूंगा, अगले फिफ्टी मिनट्स में मैं क्या करूंगा, अगले फिफ्टी मिनट्स में मैं क्या करूंगा। जब आपने पहले सोच लिया ना तो आपका माइंड अपना आप उस चीज में सोचने लग जाता है।
आपका माइंड लेजी क्यों है? क्योंकि आपका माइंड सोच रहा है यार ये थोड़ी लंबा पड़ेगा, ये खाली एक दो दिन पढ़ेगा फिर किताब साइड में रख देगा, चलो छोड़ो इसकी तरफ ध्यान नहीं देते हैं। पर आप बार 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 उसको टैप करोगे ना, आज वापस प्लानर बनाओ, आज क्या गलती हो गई, ऐसी गलती कल ना हो, वापस प्लानर बनाओ, फिर वापस कल की गलती आज दोहराए ना, वापस प्लानर बनाओ, तो माइंड कहेगा यार ये ऑल ऑफ the sudden ये लड़का ये लड़की सीरियस हो गई है, तो चलो इसका साथ देते। तो अब कॉन्शियस ही नहीं सबकॉन्शियस भी तुम्हारा साथ देगा। वो तुमको ऐसी ऐसी चीजें याद आने लगेगी जो तुमको लगेगा कि यार मैंने तो खाली सरसरी नजर से देखी थी, कैसे याद रह गई वो सारी चीजें, है ना। वो कहते हैं ना कि <clears throat> Gangadhar और शक्तिमान का फर्क महसूस होने लग जाएगा तुमको खुद के अंदर। चलो, और हमेशा यह एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स है, इसको फॉलो करना अर्जेंट और नॉन अर्जेंट चीज में, महत्वपूर्ण और important and non important. कोई चीज महत्वपूर्ण है पर कोई चीज अभी कभी अर्जेंट है तो उसको हाथों हाथ करो, do it now, otherwise ना करो, है ना। जैसे इंपॉर्टेंट क्या है, दीदी की मैरिज एनिवर्सरी के दिन फंक्शन को अटेंड करना इंपॉर्टेंट है, बहन है भाई है, जाना होगा। खुद की एनिवर्सरी, खुद का बर्थडे हो, हस्बैंड का हो, वाइफ का हो, भाई का, बहन हो, जाना होगा। शादियां हैं, अटेंड करनी है, महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है, रिश्ते ही जीवन होता है, ठीक है। पर क्या अर्जेंट है? अगर नहीं किया तो क्या वो शादी रुक जाएगी? भाई मैं फेरे दिलवाने वाला पंडित तो हूं नहीं, ना ही मैं दुल्हा हूं ना ही दुल्हन हूं, मतलब इन तीन के अलावा तो शादी रुकेगी नहीं। तो और मेरा एग्जाम अगले एक दो तीन महीने में, तो क्या वहां दो तीन दिन की आहुति देना आवश्यक है? क्या वह अर्जेंट है? अगर नहीं है then रोको ना, प्लान कर लो उसको। भैया मैं आपकी शादी पे नहीं आ पाया था, पर शादी के एक महीने के बाद में, दो महीने के बाद, परीक्षा खत्म होने के बाद उनके घर पे जाओ, अच्छा बुके लेके जाओ और उनको समझाओ बुझाओ, देखिए मैं नहीं आ पाया <laughs> दुर्भाग्यवश कोई जगह बिजी हो गया था, पर मैं आपको अभी भी दिल में मन में रखते हुए चलता हूं। तो उन चीजों को आप प्लान करके चलो ना, क्या मैं इसको अगले हफ्ते, अगले महीने, अगले साल में कर सकता हूं क्या? क्या उस वक्त अब ये चीज होगी? होगी ना, अगले साल वापस एनिवर्सरी आएगी, प्रेजेंट हो जाओ, अगली बार बड़ा बुके लेके जाना, अगली बार दो दो दिन और रुक के आना, पर सिलेक्शन के बाद जाओगे ना तो इज्जत दो गुना नहीं सौ गुना होगी, ये चीज याद रख लेना। नहीं तो यहां पे पहुंच भी जाओगे तुम शादी में, तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हुआ, यही रिश्तेदार खा जाएंगे वापस फिर तुमको, हाँ ये तो इधर उधर फिरती है, ये इधर उधर फिरता रहता है ये लड़का, शादियों में, फंक्शंस में, इधर उधर, ट्रेन में, बस में, पढ़ना तो होता नहीं है इनको, मैंने तो कल इधर देखा था, परसों इधर देखा था, नरसों इधर देखा था। तो समझ रहे हो, ऊपर से सिलेक्शन नहीं हुआ तो ठप्पा लगा देंगे तुमको तुम्हारे ऊपर कि सर ये आदमी लापरवाह है। तो भैया ये समाज आपके प्रयत्न नहीं देखता कि आपने तीन सौ दिन कितनी मेहनत की, तीन सौ पैंसठ दिन कितनी मेहनत की, <laughs> यह यह देखता है कि उस एक दिन जिस दिन आपकी परीक्षा थी उस दिन आप उत्तीर्ण हुए या नहीं हुए। अनुत्तीर्ण हुए मतलब उनको कोई फर्क नहीं, वो कोई आपके कमरे में, कोई आपके जीवन में झांकने नहीं आएगा, आप फेलियर हो उनकी नज़र के अंदर, हालांकि आपको कोई फर्क ना पड़े।
परंतु ये चीज़ रहेगा। तो आप चाहे कितना भी समय दे दीजिए उन हर चीज़ों को जो चाहे महत्वपूर्ण है, परंतु समय सिर्फ उन्हीं को देना है जो महत्वपूर्ण के साथ साथ अर्जेंट भी हो, है ना। जैसे स्वास्थ्य की चीज़ें हो गई, जैसे परिवार की चीज़ें हो गई, जिन चीज़ों के बिना आपका जीवन का निर्वहन नहीं हो सकता है, सिर्फ उन्हीं चीज़ों को। अदरवाइज हर चीज़ वेट कर सकती है आपके सिलेक्शन तक, ये याद रखें। और अगर कोई चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है पर अर्जेंट है, इंपॉर्टेंट तो नहीं है, महत्वपूर्ण तो नहीं है, पर यार अर्जेंट है, आज पहुंचना जरूरी है, तो क्या आप मैं उसको डेलीगेट कर सकता हूं या डिसाइड कर सकता हूं? Friend texting you about going off campus for the dinner tonight, तो उसको डेलीगेट कर दो कि यार आज नहीं कल करते हैं, आज मेरा मॉक टेस्ट है, अगले वीक में मॉक टेस्ट है, अगले वीक करते हैं इस चीज़ को। डेलीगेट कर दो उस चीज़ को कि भैया ना ही तो डिनर इंपॉर्टेंट है, ना ही डिनर अर्जेंट है, है ना। तो ऐसी कई सारी चीज़ें होगी, आप कर सकते हो इसको। हमेशा इस चीज़ को याद रखना, कई सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है पर अर्जेंट नहीं है, तो उसको प्लान करके रख लो, है ना। कि सर आपके पास में जिम जाना है, जिम जाना है, करो ना, मैं तो कह रहा हूँ हर घंटे जिम करो, एक्सरसाइज करो, मेडिटेशन करो, है ना, पर अपने रूम में करो, है ना। क्योंकि तुम जाओगे सज धज के दो तीन घंटे खराब करोगे, थक के आओगे, दो तीन घंटे सो जाओगे, आधा दिन वहीं स्वाहा। और लड़का लड़की दूसरी चीजों के चक्कर में पड़ गए तो आधा साल स्वाहा, है ना। तो इन सबसे बचे रहो, है ना। दुनिया में कोई किसी का नहीं है, सिर्फ सफलता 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 ही दुनिया देखना चाहती है। आपके प्रयास सिर्फ आपके माता पिता देखेंगे या आपकी अंतरात्मा देखेगी, और कोई नहीं देखने वाला है, ठीक है। इन सारी चीज़ों को याद रखिए। और जो चीज़ महत्वपूर्ण नहीं है, जो चीज़ अर्जेंट नहीं है, भाड़ में जाए। सोशल मीडिया हुई, टीवी हुए, फालतू के डिस्ट्रैक्शन हुए, टाइम वेस्टर्स लोग हुए, है ना, आओ गप्पे मारते हैं, तुमसे बात करते हैं, बतियाते हैं, भैया बाद में बतियाएंगे, है ना, लबासना जाए, ट्रेनिंग खत्म करें, फिर कभी आएंगे घर लौट के थकावट हटाने के लिए, तब बैठेंगे तुम्हारे साथ में। तो प्राथमिकता उन्हें दो जो आपको आपके लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ाए, अदरवाइज कोई आवश्यकता नहीं है। मेरे ओनली I A S के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेजेंडरी फैकल्टी हैं सुमित सर, वो ये चीज कहा करते हैं, no matter how hard it is, I am going to make it happen, है ना। जब मैं अपनी परीक्षाएं लिख रहा था वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह के अंदर, तब उन्होंने ये लाइन कही थी और ये लाइन आज भी मेरे कॉन्शियस और सबकॉन्शियस के अंदर रेजोनेट करती है, गूंजती है, कि चाहे जीवन कितना भी टफ हो जाए, अगर आपने रिजॉल्व, आपने संकल्प अच्छा ले लिया है, आप में अदम्य शक्ति है, तो आप अपने लक्ष्य की तरफ, आप अपने व्यक्तित्व की तरफ लगातार जो है उत्तरोत्तर बढ़ते चलेंगे। How doesn't matter how hard it is, you are going to make it. तो उसके अलावा फिर एक और आपके पास में जीवन में सबसे बड़ी निर्धारण, समय निर्धारण के बाद में सर न्यूज़पेपर क्या करे, कैसे करे, हर रोज सोलह पेज का द हिंदू नहीं पढ़ना है, हर रोज दस पेज का आ, आ, जिसको आप कहते हैं इंडियन एक्सप्रेस नहीं पढ़ना है। तो क्या पढ़ेंगे सर हम लोग, तो क्या पढ़ेंगे हम लोग सर? हमको द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस के अंदर से ही, जैसे द हिंदू के अंदर एडिटोरियल सेगमेंट है, ये दो कॉलम्स होते हैं, है ना, ये कॉलम आर्टिकल्स हैं, ये लीड आर्टिकल्स हैं, इनको आप जरूर पढ़ो।
इसमें स्टोरीज होती हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट, और इसमें एनालिसिस भी होती हैं। इसमें पीवाईक्यूज भी आएंगे आपके पास में, वो भी इससे रिलेट कर पाएंगे आप लोग। इसमें आप एमसीक्यूज भी बना पाएंगे, इसमें आप मेंस की भी आंसर राइटिंग में हेल्प कर पाएंगे। और एडिटोरियल पेज के बाद में द हिंदू में इंपॉर्टेंट आता है टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट। एक मुद्दा उठाएंगे, एक long road to net zero. अब नेट जीरो है क्या, नेट जीरो क्या है, उसके ऊपर पूरा जिस्ट बनाएंगे, उसके ऊपर पूरा क्वेश्चन, उस पर आंसर। मतलब ये मान के चलो कि ये पीसीएस और यूपीएससी के लिए ही बना है। जैसे ये दो पेज, तो अगर ये दो पेज आप डेली कर रहे हो द हिंदू के लिए बहुत अच्छा, पर आपका टेस्ट थोड़ा भिन्न है, आप इंडियन एक्सप्रेस पढ़ना चाह रहे हैं वह भी पढ़ सकते हैं। तो इंडियन एक्सप्रेस के लिए ही इसका कोई समकक्ष पेज है जिसको एक्सप्लेन्ड पेज कहा जाता है। कि सर एक मुद्दा लिया कि India is warming, what are the trends now, तो आपके पास में ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड जो रिकॉर्ड्स हैं, एक्सट्रीम वेदर इवेंट जो है, मानसून रेनफॉल के ट्रेंड जो हैं, उसके ऊपर एक पूरा का पूरा अंडरस्टैंडिंग दे दिया। तो इसको मैं क्या करूं, पूरा लिख डालूं क्या? नहीं, पेपर में तो लिखा हुआ, तुमको वापस दूसरा पेपर नहीं छापना है। तो क्या करना है, इसमें से महत्वपूर्ण जो बुलेट पॉइंट्स हैं उनको लिख के रखो। सपोज यह आर्टिकल है, किसी भी आर्टिकल से मैक्सिमम पांच से छह पॉइंट निकालना है, यह आपकी कला होनी चाहिए, that's it. अगर यह पेपर पेपर में इससे रिलेटेड कोई एग्जाम में इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाए, मानसून से रिलेटेड हो या वार्मिंग से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाए, उस वक्त आप कौन से पांच से छह पॉइंट करंट अफेयर से, स्टैटिक से उठा के लिख सकोगे यहां से। बस उतने ही पॉइंट उठाओ अपनी कॉपी में, बाकी के बोल बच्चन रहने दो। यही ग्लोबल वार्मिंग के ऐसे सैकड़ों फिर से आर्टिकल्स लिखे जाएंगे जो आपको पढ़ने रहेंगे, जिसके नोट्स बनाने रहेंगे। तो ये मत सोचो कि सर इसमें से आधा रह गया आधा हट गया, कोई दिक्कत नहीं। क्या तुमने वह दस बिंदु वह पांच बिंदु तैयार किए, या गुड टू गो, आगे चलो। हर आर्टिकल के ऊपर पांच पॉइंट, पांच पॉइंट, पांच से ऊपर जा रहा है मतलब मेरे लिए व्यर्थ है, मेरे लिए काम का नहीं। क्योंकि याद रखो तुम क्या तैयारी कर रहे हो, तुम तैयारी कर रहे हो मुख्य परीक्षा की, और मुख्य परीक्षा में answer writing one fifty words, two hundred word, two fifty words, मतलब डेढ़ से दो पेज, और उन दो पेजों के अंदर सारांश लिखना होगा, मतलब बीस से पच्चीस लाइन में सारांश लिखना है। उस बीस से पच्चीस लाइन में से दस लाइन अगर आप, पांच लाइन अगर आप एक आर्टिकल से ले रहे हो, और भी तो कई आर्टिकल हैं, एनसीईआरटी भी तो आएगी, फाउंडेशन बुक्स भी तो आएगी आपके पास में, वहां से भी तो कुछ चीजें लिखेंगे हम, खुद से भी तो कुछ चीजें सुझाव देंगे हम वे फॉरवर्ड में। तो ये चीज समझ के चलो आप, इस तरीके से करना है। इसके अलावा और क्या कर सकते हैं हम लोग, इसके अलावा एक्सप्लेन पेज तो आप लोगों को मैं समझा ही चुका हूं, जैसे understanding the post of the C D S, C D S क्या होता है, कौन अधिकारी होता है, क्या पोस्ट है, क्या महत्व है इसका, है ना, आर्ग्यूमेंट क्या है इसके पक्ष में, इसके विपक्ष में क्या होता है आपके पास में, मैं ना मिलिट्री का क्या ओपिनियन है इसके ऊपर, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ क्या होता है आपके पास में, है ना, what happened to the proposal, नया प्रपोजल आ रहा है, किस तरीके से अपॉइंट होता है, पूरी चीज दे डाली है इसके अंदर। तो आप सोलह पेज पूरे अखबार के ना पढ़ के खाली ये दो तीन पेज एडिटोरियल पेज है, टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट है और इंडियन एक्सप्रेस है, तो इसका एक्सप्लेन्ड पेज। ये तीन पेज पढ़ रहे हैं साल भर के लिए। छोड़िए, मैं कहता हूँ छह महीने भी पढ़ो, मैं कह रहा हूँ कोई टॉपिक आपका करंट का बाहर नहीं जाएगा और मुख्य परीक्षा के आंसर भी आप बहुत डिलाइट से बटर के फॉर्मेट में लिख पाएंगे, है ना। एक तरीके से आपका पेन नहीं रुकेगा वहां पे, you will keep on writing. इतना कंटेंट आपको अच्छा मिल जाएगा सिर्फ छह महीने अगर आपने पढ़ लिया। अच्छा, दैनिक भास्कर, दैनिक भास्कर की वेबसाइट पे जाओगे तो यहाँ पे D B original, Dainik Bhaskar original और एक्सप्लेनर है, यहाँ भी पेज है, इसको उठा के पढ़ सकते हो। और जिस शहर से आप बिलोंग करते हो, सपोज आप बिहार से बिलोंग करते हो, है ना, आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हो, ठीक है ना, तो इस एरिया स्पेसिफिक सेगमेंट को भी उठा सकते हो, यहाँ की क्षेत्रीय खबरें भी आप उठा सकते हो कुछ, है ना, तो इनको भी आप पढ़ने की कोशिश करें। I guess यहाँ पे आप इस चीज़ को देख पा रहे होंगे, Bhaskar, D B original, Indian Express, ये थोड़ा सा मैं आपको दिखा भी देता हूँ दोस्तों। I show you so that you are able to understand. ये कुछ इस तरीके से दिखता है। हुँ? ये दैनिक भास्कर की आधिकारिक वेबसाइट है। अब देखिए इसके ऊपर ही आपको ये सारी जिम्मे जो है सूचनाएं मिल जाएगी। जैसे एक्सप्लेनर पे जाओ पढ़ो, बहुत ही अच्छी वेबसाइट है ये, बहुत ही अच्छी वेबसाइट है, इसको पढ़ो यहाँ से, है ना। वायुसेना में विमान विमानों में मिजोरम में बरसाए बम, क्या हुआ था इसके अंदर, तो पूरी खबर दे रहा है, है ना। एच थ्री एन वन फैली महामारी में हुई थी दस लाख मौतें इन्फ्लुएंजा वायरस के कारण, क्या था पूरी जानकारी देगा आपको इसके बारे में। इस पर आप क्लिक करोगे, अब ये सारी चीज़ें हिंदी में, इंग्लिश मीडियम वाले हैं तो इसको आप इंग्लिश में ट्रांसलेट करके लेफ्ट क्लिक करके ट्रांसलेट टू the English, है ना, गूगल ही कर देता है ये सारी चीज़ें। तो अब ये सारी जानकारी आप यहाँ से लीजिए, ये सारी जानकारी आप यहाँ से लीजिए, इन्फ्लुएंजा क्या है, क्यों होता है, है ना, पूरी जानकारी इसके ऊपर इन्होंने दे दी है वायरस के बारे में, है ना, भारत में कैसे फैल रहा है ये वायरस, है ना। तो जो महत्वपूर्ण आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से इंटरेस्टिंग वे में द हिंदू और दैनिक भास्कर, इंडियन एक्सप्रेस ये दे रहा है, तो क्यों ना पढ़े इसको हम लोग, संसाधनों का सकल और संपूर्ण प्रयोग करें हम लोग, है ना, ये चीज करते हैं। और जो भी आप इंफॉर्मेशन लिखो उसको माइंड मैप की फॉर्मेट में लिखो। कैसे लिखोगे दोस्त लोगों? माइंड मैप की फॉर्मेट में। जब तक आप माइंड मैप की फॉर्मेट में नहीं लिखोगे तब तक समस्या है। हमेशा इंफॉर्मेशन को माइंड मैप के फॉर्मेट में बनाओ। एक पेज ले लो ए फोर साइज, जैसे फंडामेंटल राइट, फंडामेंटल राइट कुछ इक्वालिटी समानता को लेकर आर्टिकल चौदह से अठारह, कुछ फ्रीडम को लेकर के बात कर रहे हैं आपके पास में उन्नीस से इक्कीस बाईस तक, कुछ धर्म की बात कर रहे हैं, कुछ रिलीजन की बात कर रहे हैं आपके पास में, कुछ कल्चर एजुकेशन राइट्स हैं, कुछ आपके प्राइवेसी से रिलेटेड है, कुछ रेमेडीज हैं, कुछ एक्सप्लॉयटेशन को रोकने के लिए रिलेटेड है। तो आपके पास में एक ही पेज के ऊपर सारी चीज आ गई और उसको बहुत ही छोटा छोटा समराइज करके लिखे, है ना, इतना कि बस उस नोट्स को देख करके आपको पता हो कि यहाँ पे जो मैंने एक वर्ड लिखा है association, assembly, movement, residence and profession, इसका मतलब क्या है, इसके पीछे की लाइन क्या है। नोट्स में सिर्फ दो चीज़ें लिखी जाती हैं, जो चीज़ इंपॉर्टेंट है और जो चीज़ फॉरगेटफुल है। जो चीज़ आप भूल जाते हो वो लिखो नोट्स में, क्योंकि आप बार बार भूल रहे हो, नोट्स में लिख दो ताकि रिवीजन के दौरान वो रिवाइज हो जाए। और जो इंपॉर्टेंट है कि सर इसको तो लिखे बिना कंसेप्ट पूरा नहीं होगा, तो वो लिख दो पूरा। तो फंडामेंटल राइट्स के ऊपर जैसे ये एक माइंड मैप है आपके सामने, मैं आपके सामने एग्जांपल के तौर पे लेकर आया हूं, आप ये चीज देख पाएंगे। ऑप्शनल को चूज करना बहुत ही महत्वपूर्ण एक और चॉइस होती है आपके पास। स्ट्रेटजी इसको कहते हैं। अभी तो हालांकि ये क्वालिफाइंग हो चुका है, सौ मार्क्स का हो चुका है, बेसिक आपको इसके अंदर स्कोर करना होगा, पर ऑप्शनल को चूज करना भी बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक होती है। अभी हंड्रेड मार्क्स का है आपके पास में और बहुत ही वाइजली इसको चूज करना है आपके पास में, है ना। इसके सकारात्मक पॉइंट देखो, इसके नकारात्मक पॉइंट देखो, फिर आप उस ऑप्शनल को, उस वैकल्पिक विषय को चूज करो आपके पास में, है ना। पहला तो उस विषय के अंदर आपका इंटरेस्ट है या नहीं, आपका रुझान है, झुकाव है उसको पढ़ने के ऊपर। क्या कभी आपने स्कूल में, कॉलेज में, ग्रेजुएशन में, डिग्री में, मास्टर्स में वो पढ़ा है एकेडमिक बैकग्राउंड के अंदर या नहीं पढ़ा है कहीं, है ना। और वो क्या जी एस के पेपर में भी आपको कुछ ना कुछ फीडबैक देगा कि जी एस के जब आप प्रीलिम्स या मेंस के अंदर आंसर राइटिंग कर रहे हो या मॉक सॉल्व कर रहे हो उसमें क्या मदद करेगा यहाँ पे, क्या उसकी कोई कोचिंग या स्टडी मटेरियल इजीली अवेलेबल है या नहीं, या फिर ऐसा ही कोई विरला सा पेपर ले दिया, ना ही तो कोई पढ़ता है, नहीं पढ़ाता है, ना ही उसके नोट्स अवेलेबल है आसानी से। मैं आसानी से कह रहा हूँ, हालांकि सबके अवेलेबल होते हैं, ढूंढने वाला चाहिए, है ना। परंतु आपको क्या है, ढूंढने के अंदर के स्टूडेंट्स को मौत आती है, तो इसलिए फिर वो क्या ढूंढने लग जाते हैं, जो चीज़ सहजता से अवेलेबल हो, है ना। पार्ले जी सब लोग ज़्यादा खाते हैं, सहजता से अवेलेबल है भारत के हर नुक्कड़ के अंदर, इवन यू एस ए में, ऑस्ट्रेलिया में भी चले जाओगे, कहीं पे भी चले जाओगे, पार्ले जी जरूर मिलेगा आपको वहाँ पे इंडियन स्टोर्स के अंदर। सो, फिर है आपके पास में एनसीईआरटीज। एनसीईआरटीज तो आपको पढ़नी है सिक्स टू ट्वेल्थ। अगर सिक्स टू ट्वेल्थ नहीं तो कम से कम आठवीं से बारहवीं तो पढ़ो ही पढ़ो। एक बार स्टोरी बुक की तरह पढ़ लो, मैगजीन की तरह पढ़ लो, बहुत ही अच्छा माल है ये, है ना। इस माल को आपने एक बार पूरा कर लिया तो मैं आपको कह सकता हूं आपका पूर्ण तरीके से सब्जेक्ट को, विषय को देखने का नजरिया बन जाएगा। एक बार आप धरातल पे हो और एक बार आप जो है चील और बाज की नजर से उस धरातल को देख रहे हो, वह लेवल हो जाएगा आपका एक एनसीईआरटीज के गो थ्रू हो जाने के बाद। आपका भय जो है उस सब्जेक्ट को लेकर के वो धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। आपको एग्जैक्ट पता चलेगा कहाँ शुरू हो रहा है, कहाँ खत्म हो रहा है, कितनी लेंथ है, कितनी विड्थ और कितनी डेप्थ है इस सब्जेक्ट की। तो वो सब्जेक्ट जब आप थोड़ा मापना तोलना शुरू कर देंगे अपने आप में, फिर जब आप फंडामेंटल और फाउंडेशन बुक्स पे आएंगे, रेफरेंस बुक पे आएंगे, तो वह बाजी आपकी होगी, वो आपके हाथ की बारी होगी वहां पे, ठीक है। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस में जैसे कहता हूं, मॉक बहुत ही महत्वपूर्ण है, रिवीजन बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप यू पी एस सी की या फिर पी एस सी की तैयारी नहीं कर रहे हैं, आप पी एस सी के सिलेबस की लगभग तीन से पांच रिवीजन की तैयारी करें। कितने रिवीजन होने चाहिए? मिनिमम तीन, मिनिमम तीन, मैक्सिमम फाइव तो होने ही होने चाहिए। मैक्सिमम तो कितने भी कर लो, परंतु आदर्श तैयारी में पांच रिवीजन होने चाहिए, मिनिमम तीन रिवीजन है तो प्रीलिम्स लिखने जाओ, है ना। अगर इतना है तो आप जाओगे तो वो रिकलेक्शन रिट्रीवल अच्छे से होगा, तब प्रीलिम्स भी क्लियर होगा और मेंस भी क्लियर होगा आपका। गोल्डन ट्रायंगल को हमेशा याद रखो कि कोई भी एग्जाम है उसके पास्ट ईयर क्वेश्चंस जरूर लगाने हैं, कोई भी एग्जाम है उसके अंदर मेरे को एन सी ई आर टी जरूर अटेम्प्ट करनी है, है ना। और एट the same time मेरे को द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस, जिसको मैं कहता हूं daily news analysis D N A, जरूर फॉलो करना है। ये तीन चीजें अगर आपने कर दी तो आपके लक्ष्य को बहुत गुना बहुत ही आसानी से सादा सा आ सकता है। प्रोबेबिलिटी जो है वो हाई हो जाती है आपकी वह एग्जाम क्रैक करने की, इसलिए इसको गोल्डन रूल भी कहा जाता है आपके पास में, राइट। तो स्टिक टू वन रिसोर्स। आप अगर पॉलिटी एक जगह से पढ़ रहे हैं उसी से पढ़ें, आप अगर आपके पास में ज्योग्राफी एक जगह से पढ़ रहे हैं तो उसी जगह से पढ़ें, उस उसी बुक को, उसी नोट्स को, उसी टीचर के नोट्स को दस बार पढ़ो। इंस्पाइट के ज्योग्राफी यहां से पढ़ ली, फिर यहां से पढ़ ली, फिर एक बुक ये उठा ली, एक बुक ये उठा ली, नो, एक ही बुक दस बार पढ़ो, दस बुक अलग अलग ना पढ़ो, ये चीज याद रखो। और हमेशा कंसिस्टेंट रहो, हमेशा कंसिस्टेंट रहो। बुखार भी है तो भी किताब तो हाथ में हो सकती है, ज्यादा कुछ नहीं तो यूट्यूब पे वीडियो सुन लिया किसी फैकल्टी का कि भाई मैं एक्टिवली नहीं पढ़ पा रहा हूँ, खड़ा होकर बैठ के नहीं पढ़ पा रहा खुद से, पर कोई पढ़ा रहा है उसको तो मैं सुन पा रहा हूँ, उससे कुछ तो जाएगा दिमाग में, ट्वेंटी थर्टी फिफ्टी परसेंट, है ना। तो कंसिस्टेंट रहो। खाली बहाने कहते हैं ना आपके पास में कि काम करने के हजार तरीके हैं तो ना करने के लाख बहाने भी होते हैं। तो अब आप बहाने ढूंढोगे या तरीके ढूंढोगे, हमेशा प्रॉब्लम सॉल्वर बनना है। ब्यूरोक्रेट्स प्रॉब्लम सॉल्वर होते हैं, समाज की, देश की, प्रशासन की, कानून व्यवस्था की, समाज से जुड़ी हुई बुराइयों की, समाज के अंदर लाने वाले बदलाव को लेकर के जो चुनौतियां पेश होने वाली है उनके रिलेटेड जितनी भी आपके पास में समस्याएं खड़ी होगी, प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी, उन प्रॉब्लम्स को क्या आप सॉल्व कर पाओगे, कितनी दक्षता से और कितनी सुगमता से वो काम आप कर पाते हो, वही एक अच्छे और सच्चे ब्यूरोक्रेट की पहचान होती है। वो कहते हैं पूत के पांव पालने में नजर आते हैं। तो आपको भी अभी से कंसिस्टेंट रहना है, चुनौती देख करके पीछे नहीं मुड़ना है, चुनौती देख करके सॉल्यूशन के ऊपर ज्यादा से ज्यादा फोकस करना है कि इस चीज का सॉल्यूशन क्या हो सकता है, है ना, छोड़ना नहीं है। इसलिए कहते हैं ऑलवेज बिलीव इन योरसेल्फ। जिसका स्वयं में विश्वास होता है, ईश्वर का उसमें सबसे पहले विश्वास होता है। आप गलत करते हैं, आप खुद में विश्वास छोड़ करके एक प्लेटफॉर्म पे विश्वास कर देते हैं, आप खुद में विश्वास छोड़ के एक टीचर में विश्वास कर देते हैं, आप खुद से विश्वास छोड़ करके एक एक व्यक्ति में, एक विशेष में, गर्लफ्रेंड में, बॉयफ्रेंड में, हस्बैंड में, वाइफ में, पेरेंट्स में, इन सब में विश्वास कर देते हैं। दुनिया में हर एक चीज, इवन भगवान में भी आप विश्वास तब करना मेरे भाई जब आपका खुद पे विश्वास, जब आपके खुद के कंसेप्ट फंडे क्लियर है ना, तो आप कितने भी निर्मल और कितने भी सबल लोग किसी से भी जुड़ जाएंगे ना, आप उसका भी बेड़ा पार कर देंगे और वो आदमी आपका भी बेड़ा पार कर देगा, प्रोवाइडेड आपके कंसेप्ट, आपके फंडे क्लियर होने चाहिए। परंतु अगर आपका खुद का कंसेप्ट क्लियर नहीं है, सबसे पहली स्लाइड क्या थी, know your exam well, know your exam very well. Sixty eight B P S C prelims का एग्जाम अभी हो चुका है, एक सौ पचास मार्क्स के लिए बताया गया था, है ना, पॉइंट टू फाइव की निगेटिव मार्किंग भी थी आपके पास में। ऐसे का पेपर एक नया इंट्रोड्यूस किया गया अभी मेंस के लिए आपको बताया जा रहा है ना। टोटल पांच पेपर होंगे, दो जी एस के, एक ऐसे का, एक जनरल हिंदी का और ऑप्शनल पेपर होगा आपके पास में, है ना। जनरल हिंदी और ऑप्शनल का पेपर जो है वो हंड्रेड मार्क्स का, दोनों क्वालिफाइंग कर दिए गए हैं अभी यहाँ पे पीसी जो आदरणीय हमारे चेयरपर्सन जो है उन्होंने बताया था पीएससी के बारे में। और टोटल नौ सौ मार्क्स जो हैं वो यूज किए जाएंगे कैंडिडेट्स के लिए, जिसमें बेसिकली क्या चेक किया जा रहा है, दो जीएस और एक एसे का पेपर। और एसे के अंदर क्या है, बिहार स्पेसिफिक एसेज दिया जाएगा जो हिंदी, इंग्लिश और उर्दू में लिखा जा सकते हैं एसेज, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास में <clears throat> ये सारी बेसिक जानकारी तो है ही है। अब ये कई बच्चों को नहीं पता था, वो पता होना चाहिए आपके पास में कि सर एक तो आपका हिंदी क्वालिफाइंग है और एक ऑप्शनल पेपर जो भी होगा वो एम सी क्यू बेस होगा और वो भी क्वालिफाइंग होगा। दोनों सौ सौ नंबर के होंगे, मतलब मूलतः तीस पैंतीस नंबर से ज़्यादा लाने होंगे और मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स क्या होंगे वह आयोग के द्वारा निर्धारित किए जाएंगे, तीस नंबर या पैंतीस नंबर या तैंतीस नंबर जो भी होगा, ठीक है ना। आप कोशिश करो सर कम से कम पचास नंबर से तो ऊपर लेके आओ इनमें, है ना। फिर G S one, G S two और एस ए के बेस के ऊपर तीन सौ तीन सौ तीन सौ मतलब नौ सौ के ऊपर आपकी फाइनल मेरिट बनेगी और फिर साक्षात्कार होने वाला है, है ना। और आपके पास में प्रीलिम्स का ये सिलेबस है जिसमें जीएस हैं, करंट करंट अफेयर्स है, नेशनल इंटरनेशनल हिस्ट्री है आपके पास में इंडिया की और बिहार की, फिर ज्योग्राफी है, ज्योग्राफिकल रिवर्स हैं, ज्योग्राफिकल डिवीजन है बिहार के, इंडिया की पॉलिटिक्स, इंडिया की इकोनॉमी और पोस्ट इंडिपेंडेंस पीरियड के बारे में पूछा जाएगा। मेरिट है ना, आपका एप्टीट्यूड भी यहाँ पे आ रहा है, नेशनल मूवमेंट्स के बारे में भी पूछा जा रहा है। तो ये ओवरऑल एक सौ पचास क्वेश्चन है, वन मार्क्स फॉर ईच और point two five negative marking के साथ में। मेंस में देखा जाए तो हिंदी में ऐसे पूछा जाएगा, ग्रामर होगा, सेंटेंस स्ट्रक्चर, सिंथेसिस वगैरह होगा। जीएस वन और जीएस टू जिसमें मेरिट बनेगी ये कि क्वालिफाइंग है आपके पास में हंड्रेड मार्क्स का रहने वाला है, जबकि जीएस और जीएस वन टू के अंदर क्या है आपका हिस्ट्री देखा जा रहा है, आपका करंट अफेयर्स देखा जा रहा है, स्टैट्स हैं वो देखा जा रहा है, पॉलिटी है पेपर टू में, इकोनॉमी है, ज्योग्राफी है इंडिया की, और साइंस है, टेक्नोलॉजी है, डेवलपमेंट है, ये सारे विषय भी महत्वपूर्ण है दोस्तों। अब सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी के अंदर आपके पास में यह कहा जा रहा है there will be no separate exam for the B P S C, क्योंकि इन्होंने कहा कि हम एक कॉमन एग्जाम करा देंगे। किसके लिए? सिक्सटी नाइन्थ प्रीलिम्स के लिए। वो कॉमन एग्जाम देने के बाद में आप अलग अलग जो भी बीपीएससी के एग्जाम से वो दे पाएंगे, तो कॉमन एग्जाम होगा, उसका कोई अलग से एग्जाम नहीं होगा अलग अलग परीक्षाओं के लिए। So the commission will take the combined preliminary test for the similar exam, merit list will be issued separately. जैसे बीपीएससी लिख रहे हो तो उसके लिए अलग से होगी, बीपीएससी के अलावा ही जैसे इसमें grade B, grade C, grade D है ना, तो इस तरीके के अधिकारियों के लिए जो नियुक्ति आएगी तो उसके लिए अलग अलग मेरिट लिस्ट बनेगी। पेपर एक ही होगा, अलग अलग मेरिट लिस्ट बनेगी, फिर आप मेंस लिखिए उसका, है ना। Merit list will be issued separately. The pre exam of the sixty nine B P S C will be conducted on the thirtieth September. तो समय कितना है, मार्च में बैठे हैं अपन अभी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त and September, hardly six month, पांच महीने भी नहीं है, वन फिफ्टी डेज है अगले प्रीलिम से पहले, तो अच्छे से प्रिपेयर कर लो इसको। That's it. ये सारी चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। एप्टीट्यूड का ध्यान रखो, एक सोर्स से ही पढ़ाई करो, न्यूज़पेपर का बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके पास में, और कभी भी छोड़ना नहीं है। जब भी छोड़ने का मन आए कि सर मैं ये सारे विषयों को छोड़ सकता हूँ, तैयारी को छोड़ सकता हूँ, तो याद रखो जितना एफर्ट, जितना समय, जितनी ऊर्जा, जितने इमोशन अभी तक लगाए वो सब व्यर्थ हो जाएंगे, तो छोड़ना नहीं है। बस कहते हैं ना, be flexible in your methods but don't be flexible in your destination. जो आपका गंतव्य है उसको मत बदलो, आपके रास्तों को बदलो, आपके तरीकों को बदलो। आप थक रहे हो तो आप आराम करना सीखो, आप चीज़ों को छोड़ने में आतुर मत हो जाओ। मॉक टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा लगाओ और प्रीवियस ईयर पेपर आपके पास में गाइडिंग लाइट है, नॉर्थ स्टार यही है, यही बताएंगे आपको कि किस तरीके की मानसिकता से प्रश्न पत्र आने वाले। अब काफ़ी सारी बुक्स के बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है। राम शरण की प्राचीन इतिहास है आपके पास में, आर एस शर्मा, सतीश चंद्र की मेडाइवल हिस्ट्री है आपके पास में। मॉडर्न हिस्ट्री के लिए हम स्पेक्ट्रम को रिकमेंड कर सकते हैं आपके पास में। फिर एनसीईआरटीज तो है ही है, एनसीईआरटीज के बाद में आती है ये सारी किताबें, रेफरेंस बुक्स जो हैं इनको अच्छे से पढ़ना है। अगर मैं बात करूं ज्योग्राफी को लेकर के तो आपको एक एटलस रखनी है, ऑक्सफोर्ड स्टूडेंट एटलस अपने साथ में, ठीक है ना, और जीसी लियोंग पढ़ना चाहिए, सर्टिफिकेट फिजिकल ज्योग्राफी, अच्छे खासे कंसेप्ट है, हिंदी में भी अवेलेबल है। फिर आप डी आर खुल्लर को पढ़ सकते हैं, माजिद हुसैन को पढ़ सकते हैं, एनसीईआरटीज को पढ़ सकते हैं सिक्स टू ट्वेल्थ की, जो आपके कंसेप्ट को सही करने वाली है। इकोनॉमी के लिए जो है आप बेसिकली एनसीईआरटी को भी रेफर कर रहे हैं तो आपके कंसेप्ट मोर और लेस कंप्लीट होंगे। इसके अलावा जो है आप बजट और इकोनॉमिक सर्वे, बजट और इकोनॉमिक सर्वे इंडिया और बिहार दोनों का करना है, है ना। अगर गत दो वर्षों का बजट और गत दो वर्षों का इकोनॉमिक सर्वे भारत का और बिहार का आप कंप्लीट कर रहे हैं तो I guess आप इस अर्थव्यवस्था से रिलेटेड पोर्शन के मेजोरिटी ऑफ the question जो हैं उनका सही prelims में और मेंस में आंसर लिख पाएंगे। और एक रेफरेंस बुक जो है आपके पास में शंकर गणेश करियप्पा की, यहाँ पे आप लिख सकते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था सूक्ष्म अवधारणा के बारे में, मैक्रो के बारे में। नितिन सिंघानिया की भी एक पुस्तक है, वो भी आप पढ़ सकते हैं इससे related. T R Jain sir की भी एक पुस्तक है, बहुत ही अच्छी पुस्तक है, भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास। फिर विज्ञान के लिए अगर आप देखें तो ल्यूसेंट की जो सामान्य ज्ञान की एक साइंस की बुक आती है वो एक अच्छी है, और सिक्स टू ट्वेल्थ की एनसीईआरटी को बेसिक तरीके से आप देख सकते हैं इसके अंदर। और करंट के लिए तो बेसिकली आप कोई भी मैगजीन ले सकते हैं, जैसे है ना, कोई वार्षिकांक ले सकते हैं, जैसे कईयों के आते हैं, उत्कर्ष का वार्षिकांक आता है आपके पास में, इवन हमारा फिजिक्स वाला की तरफ से भी आपको दिया जा रहा है, ओनली I A S की तरफ से, है ना, तो वह भी subject specific, language specific, state specific जो करंट अफेयर है <clears throat> वो पढ़ सकते हैं आप। फिर बीपीएससी से रिलेटेड जो भी आपके पास में एप्टीट्यूड से रिलेटेड क्वेश्चन है उसके लिए अरुण शर्मा की और राकेश यादव की ये दो किताबें अगर आपने कर ली, इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। That's it. Work unless you do, काम तो अपन को ही करना है। लक्ष्य आपका है, उस लक्ष्य की सफलता के भी धनी आप ही होने वाले हैं, और अगर आप असफल हुए तो उसके लिए भी आप ही जिम्मेदार होने वाले हैं। तो आप चूज कीजिए आप क्या चाहते हैं, सफलता और असफलता। सफलता जो है अनुशासन चाहेगी, सफलता सततता चाहेगी, सफलता जो है आपकी तरफ से अनुशासनात्मक दृष्टिकोण से हर रोज सतत रूप से जो है जगना है, सतत रूप से पढ़ना है, सतत व्यायाम होना चाहिए और सतत जो है आपके पास में जतन होना चाहिए। कहते हैं ना कि हरकत में बरकत है, तो करते रहो हरकत अपने लक्ष्य को लेकर के। ये स्ट्रेटेजी, ये टाइम मैनेजमेंट का वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो कमेंट करके बताएं, और कोई प्रश्न आपके दिमाग में है उसकी भी जानकारी आप दे सकते हैं, जुड़ सकते हैं आप कमेंट के माध्यम से भी दोस्तों। This being said, thank you, जय हिंद, सर्वदा शक्तिशाली, गॉड ब्लेस you all. बहुत ही जल्दी मिलेंगे एक और वीडियो के साथ।